हालो एब्रीवन विल्कम यौल वन्स अगें टो इस चैनल प्रभावी कंपटिशन अप में सबका स्वागत करता हूं अगें बहुत ही इंपॉर्टेंट एक बुक्ले के आया हूं पिक्चोरियल रिप्रजेंटेशन वाली जो क्लासस हमने सुरू की है घटना चक्र की है जी एस द्रिस्टी जी एस वन द्रिस्टी आपकी घटना चक्र की है यह ठीक है और इसमें क्या है जो भी आज हम लोग डिस करेंगे कम्प्लीट बुक एक ही वीडियो में मैं दूंगा आपको वेरी इंपॉर्टेंट एगें विकॉस आल अप दस्टफ रिलेटेट टो इंडियन हिस्टी लेटेट भी एंचेंट मिडाइवल और मॉडर्न और कंपाइल इन जस्ट वन हंडेट थर्टीन पेज़ेश और इस आर कंपाइल इन फॉर्म फॉर्म फफ लोचार्ट मैप्स एक्सेटरा सो एक बहुत ही साइंटिफिक तरीके से इन होने बनाने की कोशिज की है और काफी मतलब बहुत ज्यादा सक्सेस्फुल बुक ये हो चुकी है जो अच्छी किताबे हैं वही मैं आपके सामने लेके आता हूं और ऐसी कई सारी बुक्स को मैं कभर कर रहा हूं if you are new to the channel definitely hit subscribe button and also press the bell icon so that you can get the notification of my latest videos whichever I upload okay so Indian history हम लोग दिसक्स करेंगे एक एक जो इसका पेज है सब इंपोर्टेंट है एक एक पोईंट इसका इंपोर्टेंट है because 113 पेज में आपको complete history complete Indian let it be NC and medieval and modern you will never find in this much short you know जो pages है उतने short में आप नहीं पापा होगे so very important चलिए start करेंगे time waste नहीं करते हैं लोग सीधा डिसक्स करते हैं इसको एक एक पेज से start करते हैं one by one में सब कुछ आपको content देख सकते हो index में history of India में generally जो content होते हैं सारी चीजे complete जो वह यहां पे content का पार्ट है जैसे कि history का जेनरल इंफोर्मेशन इस्टोनेज कैलकॉलिथिक कल्चर इंड इंडस civilization and culture and so on so यहां पे आप इसको देख सकते हो आप पॉस करके देख लेना जाए विल जस्ट्रोल डाउन so that we can start it as early as possible देखे अब यहां पे आईए ancient इंडिया से start करेंगे history of ancient इंडिया से okay general information history के बारे में बात करें तो हमें जो sources मिलते हैं या फिर अब general information में prehistoric period मतलब ऐसी period कौन सी period हो सकती है जो prehistoric period हो वो उसके लिए इन्होंने दो point इधर निकाल दिया और उसका नाम भी दे दिया कि stone age civilization इसको बोलते थे और यह prehistoric period की खास बात यह थे कि यहां पे there were lack of written evidences written evidences नहीं है prehistoric period की और only archaeological evidences available archaeological when I say I am talking about artifacts I am talking about pots which were found archaeological मतलब कि ऐसे चीज़े जिसका साख्ष है साख्ष है हो सकता है कुछ what हो कुछ हैसा हो है ना but written evidences are not available lack of written evidences इधर होंगी भी तो वह साथ नहीं मतलब preserve हो पाई होंगी बहुत पुराना period है यह and stone age civilization is one of the best example of prehistoric period okay next is proto historic period खास बात क्या थी इसके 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 खास बात यह थी कि written evidences although available है but undeciphered है जैसे कि Indus Valley civilization उसका written evidences है हमारे पास बहुत सारे seals पे बहुत सारी जगह पे ऐसा मिला है कुछ कोई यह तो भासा है जिसे हम decipher नहीं कर पाए है और अभी भी sign जो लोग है इसको decipher करने के लिए लगे हुए है and dependence on the archaeological evidences यह भी हमारा जो है अब चुकी written evidence होने के बाद भी हम decipher नहीं कर पाए तो obviously we have to depend upon some sources and these sources are archaeological evidences जो pottery है जो टेरा कोटा के जो खिलोने है और प्रोटो सीवा एक सुना होगा इंडस वैली civilization से और copper age culture से ऐसे बहुत सारे आपको archaeological evidences मिले हैं ठीके difference जगह से different difference मिले हैं वो सब हम आगे चलके देख लेंगे historic period यह जो पीरियड है यह start होता है approximately 6th century BC से जहां पर आपको abundance of abundance of written evidences आपके पास available है readable है deciphered भी कर दिये गया है सब कुछ है प्रकिर्त भासा में थी ब्राम ही लिपी यह सब जेम्स प्रिंसेप का नाम सुना होगा आपने 1837 में उन्होंने डिसाइफर कर दिया था तो हमारे पास इसके बियोंड की period जो है ना इसके जो रिटेन evidences readable है अविलेबल है abundance में and archaeological evidences तो obviously होना ही है इसके भी archaeological evidences हमारे पास अविलेबल है चैगे अब हम specifically बात करेंगे एक एक को ठाके तो भी विल टॉक अबाउट स्टोनेज period stone age period here you can see the heading is stone age period इसमें stone age period में दो भागों में बांट दिया गया है number one is the basis of the division into three periods और इसके अलावा जो है variation in tools के हिसाब से भी बाठा गया है तो चले देखेंगे सबसे पहले variation in tools वाला जो यह यह line है इसको देखते हैं so paleolithic period paleo paleo का मतलब होता है paleo का मतलब होता है old old something related to old or lithic का मतलब होता है stone old stone कह सकते इसको paleolithic period को so paleolithic period की खास बाते क्या थी यह 3-4 point है यही बाते खास बात थी अलाकि पढ़ोगे तो बहुत डीप में भी पढ़ सकते हो but here we are focusing on only those aspects which are very important for examination perspective जहां से आपके questions पूछे जाते हैं और short period में कैसे cover करना है this this book is one of the best example so paleolithic period में क्या है hunter and food gatherers थे hunter and gatherers बोलते हैं इनको food gatherer hunting करते थे यह जानवरों को मारते थे food को gather करते थे so the people were what kind of nature उनका survival कैसा था hunter and gatherer थे और ऐसे ही hunting और gathering करके वो food gathering जैसे कि food gathering में क्या किया जा सकता है उस समय जो paid podhuk पे जो fall होते होंगे कुछ ऐसे fruits होते होंगे जो यह लोग gather करते होंगे ठीक है और hunting करते थे obviously जानवरों को मार के खाते थे next lack of knowledge of animal husbandry animal husbandry इनको पता नहीं थे animal husbandry when I'm saying I'm talking about कि कैसे goat pollen होता है कैसे आज की डिट में काफी famous है कि हम पालतू जनवरों को पालते हैं और उनसे फायदा लेते हैं जैसे कि गाय को पालोगे तो आपको दूद मिलेगा बकरी को पालोगे तो मा मीट मिलेगा ऐसे है ना उन लोगों को यह सब चीजे पता नहीं थी देवर लेसिन नौलेज अबाउट हाउट हाउट रू डू एनिमल हस्बेंटरी एगरिकल्चर एगरिकल्चर और फायर भी उनको पता नहीं था फायर एक बहुत इंपोर्ट चीजे जो साथ जब पता चली तो काफी ज्यादा डाइनेमिक चेंज आया लोगों के रहन सहन में फायर के वज़े से लैक अफ नौलेज अफ नौलेज अफ अनिमल अस्वेंटरी अग्रिकल्चर और फायर वाज वाज फायर वाज पायर फायर वाज फायर ठीघियों के रावाज वाज रॉबर्ट ब्रूस फुत रॉबर्ट बूस फुत के द्वारा ये पाया गया था पल्ला वरं जो की मद्रास में 18-18-1960 में ये पाया गया था ओकी विए बिसक्स्ट पैली न और विल इस्कस मेसा लितिक पेरियद में भी लोग अंटर और से आदमगड जो की MP में पड़ता है आदमगड जो है MP में पड़ता है और बगवर राजस्थान के जगहों से we have found some evidences some साख्ष related to animal husbandry तो लाइफ कहीं न कहीं यहां से सिफ्ट हो रही थी hunting gathering से towards the somehow we can call that थोड़ा सा settled life की तरह अब इन्होंने start किया था सीखना उसको although it was not fully settled light animal husbandry मिला है animal husbandry तभी हो सकती है जब एक kind of आप अपने जानवरों को एक जगह कहीं रख रहे हो फिर से आप अगर hunting करने जा रहे हो gathering wandering कर रहे हो तो उनको ले के जा रहे हो तो kind of some sense of आप कह सकते हो कि settled life का जो है अीक प्रम सराय नहर नहर गॉपी में पढ़ता है महा दा धा से भी मिल एक मेश सो में सुलीतिक भी है शो मेनिक व्रम मे स्कूस्ताय पेली ठीक लिज्खकार रही लिया है २े कि मेसfahr नहर नहर राएि योपी में पढ़ता है एस ए सफोट ल में बीन तक पहली लिजिघ और पेलियोलिथिक चैनों we एका सब्सक्राइब हो यहां पर क्या तो इन आपसक टूल थे जी हैंडेक्स क्लीवर चॉपर हैंडेक्स मतलब उसके का हैंडेक्स कुछ इस तरीके की फोलाडी होगा और इसके अलावा क्लीवर क्लीवर करने के लिए कुछ इस तरीके का, इस तरीके का स्कूपमेंट होगा, जिसे छीलते हैं न और चॉपर जो है, चॉप करने के लिए, कुछ इस तरीके का रहा होगा, चॉप करने के लिए, ठीक है, काटने के लिए धार थोड़ा सा बनाया होगा, इन्होंने, तो यह जो है, यह सब इकूपमे वह करते थे Speciality इसमें थी Handex हुआ करता था आज भी Handex यूज होता है आज भी कुलाड़ी यूज करते आज भी Chopper हम लोग यूज करते हैं आज भी Cleaver यूज होता है so life has been not settled as present वाला earlier जो है काफी difficult life हुआ करता था it has evolved it has evolved and now we are living very standard life very settled life और आइसके डेट में तो इतनी सारी facilities है है ना तो चलो handex cleaver and chopper with the special core tools middle paleolithic में क्या था plank tools हुआ करते थे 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 these are made of the quadgite stone plank tool की तरह हुआ करते हैं और यह quadgite के बने थे और अपर paleolithic में burine scrappers अगेरा scrapper मतलब कुछ इस तरीके का होगा इस तरीके का scrapping करने के लिए इस तरीके का scrapper होता है ना जो खुरेचने वाला burine scrapper यह सब अपर पेलियोलिथिक में देखा गया है तो यह हो गया आपका division lower paleolithic middle paleolithic upper paleolithic ठीक है mesolithic we have already discussed so we will not discuss it again and we will directly move to neolithic period fine let us discuss about neolithic period so neolithic period was first time in the speciality of this period is first time production of grain first use of fire important achievement रहा किस period में यह कई बर पुछा गया सवाल है so you have to remember कि first use of fire जो होता है वो neolithic period से ही संबंदित है neolithic period से ही संबंदित है and first time production of grain भी यहां से start होता है मतलब somehow settled life यहां से start हो जाती है और इसके important sites के हैं जैसे कि लाहूर देवा यूपी इंडिया का है oldest evidence of rice यहां पर पाया गया है इसके लावा मेहरगड मेहरगड जो है very important NCRT में भी काफी focused यह area है और भी जगह में मेहरगड हमेसा नाम आता है so it is oldest evidence of wheat जो है barley wheat का जो है evidence यहां में मिलता है UP से हमें oldest evidence of rice मिलता है that is from the लाहूर देवा that is in UP इंडिया और गुफ कराल गुफ कराल से agriculture एंड एनिमोल स्वेंडरी के जो है अब evidences obtained किये गए हैं फिर अगर हम बात करें बुर्जा होम की तो बुर्जा होम से हमें human skeleton dog skeleton pit dwelling very important pit dwelling यह पूछता है कि विच साइट has the first evidence which size site is famous for first evidence of pit dwelling तो वो है बुर्जा होम human skeleton dog skeleton भी बुर्जा होम से पाया है बुर्जा होम इजिन जम्म कस्मीर में है यह और संगना कुलु पिकी हाल उतनूर इन सबसे हमें एस माउंट मिले हैं एस माउंड हमें मिले हैं तो यह कुछ है बेटें से एस माउंड से मतलब यह कि राक जो है ना आग के साक्ष के लिए राक ही तो आप देखो गए अप थोड़ी ना आग का साक्ष आग ही मिल जाएगा आपको राक देखो गए राक का माउंड कहां मिला है तो हमें मिला है संगना कुलू और पिकली हाल उतनूर से ओके नियो लि महराम से हमें तीन ह् Youman Skeleton सिंगल ग्रेम में मिला है अदमघ़ से हमें क्या मिला है लास्ट फेस अभ मैसलेतिक प्रिययर्य मैं ऋहां से मिला है इसके आलब महराम मेहरगण से oldest evidence of settled life or remains are found from Stone Age to Indus Valley civilization, मतलब ये area ऐसा area रहा है जहाँ पर transition हुआ है लोगों का old age से, old stone से, age से लेकर Indus Valley का भी site मेहरगड में पाया गया है हतनौरा, हतनौरा से हमें first evidence of human humans मिला है हमें, first evidence of humans कहां से मिला है हतनौरा, it is in नर्मदापूर, जो कि आज के लेट में हसंगा बाद है, भीमवेतका भीमवेतका से pre-historic painting very important, कई बार पुछा गया है भीमवेतका कहां पर है, MP में MP में है pre-historic painting cave की हमें यहां से मिली है, very important discovery of burza home किसके द्वारा हुआ था by D. Tera and Patterson, not so important but again, याद कर लो मतलब एक सरसरी नजर से जाओ कि कभी option है तो Tera Tera से आप मार सकते हो कि यह burza home होगा, Tera से Mesolithic period, first evidence of skeleton, skeleton का जो first evidence है, वो हमें Mesolithic period से मिलता है, ठीके चले, important facts कुछ और देखेंगे, statue of bone-made mother goddess is found from, statue of bone-made mother goddess, अब सुचो हड़ी से ही mother goddess बना दिया गया था, यह मिला है हमें Balan Valley से, Lohanda Nala region से हमें यह मिला है Lohanda Nala region से, Balan Valley से यह हमें मिला है, a Megalithic Monument has been identified by the burial place of dead Megalithic Monument जो है identify के जाता है by burial place of dead, National Museum of Humankind is situated at National Museum of Humankind kind is situated at Bhopal correct answer is Bhopal OCP pottery was named at Hastinapur OCP pottery was named at Hastinapur so answer is Hastinapur okay now we will again see some important archaeological facts related to India frequently जो हमारी एक्जाम में आता है first इसमें 18-61 में the father of Indian archaeology Alexander Cunningham को appoint किया गया था as the first archaeological surveyor of India very important यह पूछ लेता है कभी question इससे क्वता है क्या-क्या बनता है मैं बता आएता हूं पहला question इससे यह बन सकता है कि who was the father of Indian Indian archaeology तो answer is again Alexander Cunningham when he was appointed as a archaeological surveyor of India so answer is 1861 and who was the first archaeological surveyor of India भी पूछा जा सकता है so all the answers are Alexander Cunningham okay so 1863 AD में क्या हुआ start of research on the stone age civilization in India जैसे यह बने इन्होंने initiative लिया और यह सब स्टार्ट कर दिया कि वहिया research करेंगे जो भी stone age civilization इंडिया है उसको ढूढने के कोशिस करेंगे 1871 AD में archaeological survey was formed as department of government this fact is again very important this fact is again very important 1871 में जो है archaeological survey को form किया गया था और एक department बना दिया गया था government का 1901 में अप्मेंट वाज centralized centralized and was named archaeological survey of India and John Marshall को जो है first director general बनाया गया था तो अगर पूछा जाए कि archaeological survey of India का first director general कौन था तो answer will be John Marshall so these are important facts which are frequently being asked in the examination चाहे वो railway की हो चाहे आप SSC की तयारी करते हो या फिर UPPCS की तयारी करते हो भी PSC करते हो किसी भी चाहे करते हो these are very important facts okay कुछ नोट में देखिए आप mesolithic humans also used to hunt fish to fill their stomachs mesolithic humans थे fish reef से भी जुड़ गये थे fishing करते थे the typical tool of mesolithic period where micro stone tool यह पूछा जाता है कहेगा micro stone tools का थे बिल्कुल छोटे छोटे टूल्स इन्होंने बना लिये थे micro बिल्कुल छोटे छोटे पत्थर के टूल बना लिये थे mesolithic humans में पहले क्या था mesolithic से पहले paleolithic वाले में बड़े बड़े टूल हुआ करते थे size में आकार में बड़े थे लेकिन mesolithic की खास बात यह थे कि bone tools बना इन्होंने और छोटे छोटे कई सारे stone tools भी बना है तो mesolithic की खास यह थी और यह this is why I am highlighting this because this has been asked in examination frequently और आगे भी बहुत ज्यादा chances आपके exam में आने के so very important you have to remember this history को अगर division इसका किया जाए तो division में आप period में और एक historic period में आप रख सकते हो इनका हमने खास बात देखा ही था above period division is based on the basis of availability or unavailability of written evidences written evidences के availability और unavailability के हिसाब से ही इसको हमने बांट लिया है ठीक है और related facts हम अब अब अपने related facts को देख लेते हैं Middle Paleolithic period was also called blade culture due to abundance of blade Middle Paleolithic period को blade culture कहा जाता है क्योंकि abundance of blade मिला है blade मतलब क्या पत्थर को न छील छील के उसके मतलब परत भाई परतर परत अटाके इसको blade की तरह बना दिया गया था तो इसलिए abundance of blade की वाज़से Middle Paleolithic period को परता है प्रटीन हीूमन स्केलेटन इसकेलेटन इन फाउंद इन लांगंज लांग नाज गुजरात में लाल गंज इसको बोलते हैं लांगन जुज बोलते हैं गुजरात में इस आप ए जहांपर था हमने देखा था ता साइट फ ओल्डेस्ट अग्रिकॉल्चर एविडेंस इस बिटर्माइब एज 9000 वी सीटू 7000 वी सीट के बीच पाइस का डिट माना गया है इविदेंस अफ वीट फ्रम 7000 वी सीट वीच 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 पाउंद इंडियन मेहरगड पर्जें पाकिस्तान आफ्टर लहूर देव दो सेकेढ एंडियन निगलिथिक साइट विदेंस आइस फॉट फाउंड कुल्डि उपकोंडिवा एगेन इसन शूंद राइस ब्रान के यहां से अबिडेंस मिला है एक मीनिंग है जिसका नाम है पॉर्टर्स केव को अगर देखा जाए तो उसमें इंडिया में जो में जो साइट है वो लाहूर देव है जो की यूपी में है ओल्डेस एविदेंस अफ राइस यहां पे मिला है और इस बिट्वीन सेम चीज़ को इसने थोड़ा सा फ्लो चार्ट में मना दिया है मेहर गड़ पाकिस्तान में यह साइट है ओल्डेस एविदेंस अफ वीट एन 7000 बीसी के यहां पे यह पाया गया है देफोर ओल्डेस्ट एविदेंस अफ राइस और एक्रिकल्चर इस फ्रम लाहूर देव तो सब्सक्राहिए लेकिन 7000 बीसी के असपास है तो उल्डेस्ट उसे नहीं कहा जा सकता है क्या लिधिक कल्चर को देखेंगे थोड़ा सा जूम इन कर लेता हूं के लिधिक कल्चर कैल्कोलिधिक कल्चर को भी अच्छे से फ्लो चार्ट टाइप में समझाने की कोशिश की है क का मतलब क्या हता है the state of use of copper and stone is called kalkolithic कैल्को मतलब होता है copper और lithic मतलब stone दोनों के साथ में मिश्रित जो use है उसको हम लोग कहेंगे कैल्कोलिथिक कल्चर जब मतलब लोग copper का use start किया stone के साथ उसी period को हम लोग कैल्कोलिथिक period भी कह देंगे इस कल्चर के बारे में जाने तो सबसे पहले इसका थोड़ा सा इधर से देखते हैं कहां से इसका हेडिंग क्या है Expansion of Major Calculithic Settlement देखेंगे हम लोग और इसमें फ्लोचार्ट में देखते हैं तो settlement की बात करते हैं तो सबसे पहले हम देखेंगे साउथ इस्ट राजस्थान में कहां पे इनका settlement था यह settlement था बनास कल्चर इसको बोलते हैं साउथ इस्ट राजस्थान में जो कल्चर था उसे बनास कल्चर कहते है और यह नोमेन कलेचर जो है इसके location in the बनास वेली बनास वेली राजस्थान की है इसके जगह के लोकेशन की वज़े से इस कल्चर का भी नाम बनास कल्चर ही रख दिया गया है और इंपोर्टन्ट आर्केलोजिकल साइट से यहां पर क्या है अहार है अहार इस एंसिंड नेम अफ तंबावती बागवर है, बाला थल है, उजियाना है यहां फर दोनों जगह को मिलाके मिले है फिर गिलूंड है गिलूंड से हमें इविडेंस फोर्टिफवाइट से टल्मेंट मिलता है एविडेंस ऐफ बीलिंग मेड़ अफ मड, मिट्टी से बने मिलिंग मिलते हैं यूजब बेक्ट पके हुए ब्रिक्स को कहीं कहीं देखा गया है पीसेस अब कॉपर है बिन फाउंड है अब अच्छा एक चीज और बता दू कि राजस्थान में कॉपर कल्चर क्यों जादा फेमस हुआ इस्पेसली बनास कल्चर बनास वैली में क्योंकि बनास वैली एक ऐस सारी जन था जहां कॉपर काफी ज्यादा मिलता था आपको पता होगा कि कॉपर बहुत ही फेमस है राजस्थान का सब ज्यादा कॉपर जो है राजस्थान से होता है वेस्टन मद्य परदेश के साइट की बात करें तो यहां पर भी कैलकोलितिक कल्चर डिब्लॉप हुआ थ नवा नवाद तोली नवाद तोली तो मालवा से हमें एविडेंस मिलता है स्पिनिंग विल्स और स्पिंडल्स का मालवा से हमें एविडेंस मिलता है स्पिनिंग विल्स और स्पिंडल्स का और कायथा से हमें मिलता है 45 और कायथा से और एरन से हमें एविडेंस एविडेंस सबसे वेस्टर्न साइट भी कहा जाता है सबसे वेस्टर्न साइट भी जो है इसका इंडस वेली का यह कहा जाता है महरास्टरा में ठीक है तो यहां दाइमाबाद निवासा जौरवे इविडेंस अब जूट हमें निवासा से मिलता है और बिगेस्ट एमंग दा नौन टू हंड़ेट जौरवे साइट में दाइमाबाद आता है एहमद नगर डू डिस्टिक आफ जौरवे कल्चर पूने डिस्टिक और यह दोनों डिस्टिक को मिला दे तो जौरवे कल्चर जो है इहां पर दो साइट डाइस्टिक में अगर इनमने यह ती इनाम गाओं की तो इनाम गाओं में फेमस क्या है यहां पर हमें house with five rooms का एक evidence मिला है इनाम गाओं से हमें fortified settlement मिला है surrounded by moat and mother goddess का जो statue है वो भी हमें इनाम गाओं से मिला है इस्टर्ण इंडिया में पांडू रजार धीवी और मही सदल यह दो साइट है जहां से हमें बहुत सारा evidence मिला बिहार में very famous दो जुगा प्रिपेरिंग को बिहार examination चिरांत सेनुवार सुनपूर और ताराडी से हमें जो है ताराडी से जो है हमें इसके sites मिले है ठीक है इसके साइट मिले और इस्टर्ण यूपी की बात करें तो खेराडी और नरहान में हमें इसके sites मिले हैं तो वी आप डिसकस क्या साइट से वह सारे हमने देखा अब हम देखेंगे इंडस वैली civilization and culture ठीक है ओके तो इंडस्ट्र वैली civilization and culture discuss करते हैं इसमें introduction क्या दे सकते हैं हम लोग यह बोल सकते हैं जे 2021 ए ems अट इस नेम्स आए और यह ंयोज होता है statement of Stewart शीव और फिकार्ट पिकोट क्या कहता है हरपा मोहन जुदाडो आज ट्विन कैपिटल सफ वास्ट एंपाइश स्टेटमेंट ऑफ स्टूर्ट पिगोट की इसाप जू जाएं तो फट्व काइश्ट का नाम रगते हैं में तेईस्व से 1700 ढूत सब्सक्राइब old इसका डेट माना जाता है वैसे तो काफी डिस्प्यूट इस लोग बोहते onوسर सब्सक्राइब 20 होजों सब्सक्राइब निकाला है आज tak एज निकाला जाता है ठीक है नेक्स्ट है 2300 से 1900 BC जो है इट इस टाइम कल्मिनेशन अफ देवलोप्मेंट अफ दिस सिविलाइशन ठीक है और नेक्स्ट पॉइंट आएगा इसमें इंडस सिविलाइशन वाज कंटेम्परोरी था किस सिविलाइशन के तो मेसोपोटामियन औ इजिप्टियन और इजिप्टियों जो सिविलाइशन ता उसका कंटेम्परोरी था इंडस शिभलाइशन इंडस इन के एक्सपैंसें एरिया की बात करें तो पाकिस्तान सveryर्टेर तो पाकिस्तान यह साइट इंडिया में तो कितने स्टेट है गिल्लो एक दो तीन चार पांच छे साथ साथ स्टेट में अपने हैं इसका एक्सपेंसन था सेब की बात करें सेब जो है इंडस सिवलाइशन की कैसा था ट्रैंगुलर सेब अगर इसको टोटल जितने भी पाकिस्तान वाले साइट को भी ऐसे एड करोगे और इंडिया में भी सारे एड करोगे तो चीज तरीके का सेब बनता है तो ट्रैंगुलर सेब बनता है माल्दा ज इस इन महाराष्ट्रा is the southernmost site remember southernmost site आप also correcting myself मैंने गलत बोल दिया था बर्ट जो सुतका गदोर है जो मैंने western बोला था वह westernmost साइट है वह सुतका गंदोर है इसके अलाब़ा अलमगीरपूर that is the easternmost साइट इस इन यूपी ओके तो मने देखा कि मांदा सरी मांदा जो है northernmost site है शुट का गंदूर जो कि पाकिस्तन में वेस्टन मुस्ट साइट एंड द काई मावाद is in maharashtra that is the southernmost site and alam girpur which is in up is the easternmost site okay now we will see some sites and related excavator and surveyor or explorer these two people are extremely important they are going to be asked in the examination frequently it has been the question with the focus area of various examiner style railway to do so harpa dairam sahari mohan jodaro rakhal daas bennar ji mohan jodaro thoda bada hai to rakhal daas bennar ji naam bhi bada ho ga ek trick bana sakto just to remember this okay harpa chota hai to dairam sahani chota hai mohan jodaro rakhal daas bennar ji hai na bada hai to bada na chan hudu do ng majumdar again important but not so but phir wii aap yad rakhoghe chan hudu do ng majumdar lothal sr rao kali bangga amala nand ghos bana wali rs bist and dholavira jp josi roper bb lal sut ka gandor oral stain oral stain तो ये कुछ आपने इसके जो explorer है excavator है फिर surveyor हडपा की अब हम एक-एक site को especially discuss करेंगे उससे related जो evidences मिले हैं वहाँ पर evidences जो मिले हैं वो देखेंगे क्योंकि evidences पूछ लेता है evidences पूछ लेगा की जो म्यूजोलियम है uh symmetry का symmetry का sorry म्यूजोलियम जो है वो कहां सपाए गया brass and borrow कहां सपाए गया ऐसा पूछता है कौंच ox कौंच ox जो है वो हमें evidence मिला है कहां से हडपा से पर्त्रेट of goddess of fertility we have found it from हडपा only circular platform built by bricks we have again found it from हडपा only मुजोलियम is again from the हडपा that is a kind of symmetry r37 and remeanant of wheat and barley again we have found from हडपा brass and borrow हडपा portrait of fisher-man on pot portrait of fisher-man on pot again we have found it from the हडपा evidence of two mounts that is eastern mount city mount and western mount fort mount we have found it from harpa status क्या है इसका status है uh mount mount gomitry district है current sahival में पड़ता है पाकिस्तान में है on left bank of rabi river ये बसा हुआ था ठीक है अब हम देखेंगे मोहन जुदाडो मोहन जुदाडो और हरपा बोथ are very extremely important हाला कि काली बंगा चन्हुदुडो आर ओल्सों important इंडियन साइट है चन्हुदुडो काली बंगा इंडियन साइट है इसलिए भी important है और यहां से भी कई सारे evidences हमें मिले हैं मोहन जुदाडो की बात करें तो है इसका literal meaning मोहन जुदाड़ मोहन जुदाड़ मेहस्चाति मोहन जुदाड़ मउन जुदाड़ मोहन जुदाड़ मॉन्यो claro तो बहुत बड़ा बास जो है बास बात ही है हमें मोहंजोदारो मिलता है most number of seals containing records हमें यहां से मिलते हैं and huge granary, huge granary is also very good example of it bronze statue of dancing girl, we have found it from the मोहंजोदारो, पुजारी, योगी statue, पसुपती नाथ, very important पसुपती नाथ का जो है जो एक proto सीवा जी से कहते है वो हमें यहां से मिला है, clam cell tracks, horse का teeth probably, probably यह भी मिला है हमें, cloths on wet soil because यह horse teeth probably इसलिए लिका है क्योंकि यह confirm नहीं हो पा है ज़्यादा तर जो इसको जिन्होंने खंगाला इसको देखा है उन्होंने यही कहा है कि it is a probable horse teeth but confirm नहीं है cloths on wet soil, cotton cloth, elephants, carneal section यह भी हमें मिला हुआ location इसका कहां पर है अभी है लरकाना डिस्टिक सिंध में है पाकिस्तान में and left bank of Indus पर बसा है तो वो हमने देखा था अडपर रभी के left bank पर था और यह Indus के left bank पर है अब हमारा एक इंडियन साइट आ गया लोथल लोथल इस इन गुजरात प्रोपर्टीज के आई इसकी major port था यहां पर वेस्ट एसिया का major port हुआ करता था उस जमाने का main feature क्या है यहां पर लोथल में एक डॉक्यार्ड है यह प्रूफ दिखाता है कि कईनक है शिप दॉक्यार्ट पर्षियन करेंसी मिली तो यह दिखाता है यहां पर ट्रेड होती थी सील्स मिले हैं यहां पेंटिड का भी हमें यहां पर राइस का पाड़ी का इविदेंस मिलता बाजरा का मिलता है पर्सें सील्स है होसिस कोड़ोचर है three फ४ सुप्लेट स्टॉप्स है पर लोकेशन इसका एहमदाबाद तीडिक गूजरात में पड़ता है यह और एहमदाबाद गुजरात में है और यह जो है bank of Hogra River पे यह बसा हुए on the bank of Hogra River again one more Pakistani side चन्धुद्लो चन्धुद्लो पे क्या हमें मिला है important bead making factory and furnace very important this is the more repeated question bead making bead making factory और furnaces जो है यह हमें चन्धुद्लो से मिलता है bead क्या कुछ इस तरीके का structure है जो माला में bead मोतियां होती है ना उनकी बात हो रहा है then ornate elephant हमें मिला है यहां पर toy मिले है lipstick मिला है यहां पर lipstick सोचो उस जमने की महिलाएं जो है lipstick लागा गुंती थी curved bricks मिले हैं यह जरूरी नहीं कि महिलाएं लगाते हूं because this is not confirmed lipstick मिला यह नहीं पता है कि महिलाएं लगाती है यह फिर पूरुस लगाते होंगे है उस समय because अभी से हम लोग सब कुछ नहीं मान सकते कि अभी महिलाएं लगाती है तो उस समय भी लगाती होंगे ऐसा कोई confirm नहीं है curved bricks मिले हैं dogs paw मिले हैं dogs का paw मतलब कि उनके जो पंजे हैं उसका निसान मिला है चेजिंग कैट करते हुए dog का paw हमें निसान हमें मिला है तो इसका मतलब कि they were aware about this animal dog next है काली बंगा काली बंगा से हमें क्या मिला है काभी काली बंगा से हमें वह सारे evidences मिले हैं जैसे bricks raw bricks भी मिले हैं used in the construction of a building baked bricks इस मतलब कि पके हुए bricks भी मिले हैं used in the construction of drains wells and baths only ठीक है तो यहां पर city में काली बंगा में जो एक्चुली नगर यह सबहता थी खास बात इसकी यही है और raw bricks मिले हैं जो की construction of building के लिए यहां पर बेक्ड ब्रिक्स जो हैं मेंली यहां पर वेल्स बात वगेरा के लिए बनाएं गया होगा इसलिए सूच के बनाए गया होगा क्योंकि नालियां अगर बहेंगी तो अगर आप रॉब्रिक लगा होगे उसमें तो वह तिके का नहीं वह मिट्टी को उखा काली बंगा जोए एक साइट है बहुत साइटेंवं को लोने कर इसके लावा और एपर कुए को एविडियन्स सके मिला है और पोड़ाहे विल र인가 मैंघ को बेसके बिलैक का शिल्टी टाइट हमें गि लॉक्जान इसके अलावा पीसेंट पॉट्री हमें मिला है कि यहां पार्ट में गुजराथ कहोते लोकेशन इसका है राजस्थान हनुमानगर डिस्टिक्राइश्थान में ही सका लोकेशन हे घरा के से दिखेकृर्पार्यट ay entity रेक्टेंग्लर विए यह सीटी रेक्टेंगुलर यह तीन पार्ट में थी यहां पे एक पार्ट फोर्ट था किला जो था दूसरा सेंट्रल सिटी थी और तीसरा एक लोर टाउन था ऐसा माना जाता है कि लोर टाउन में नॉर्मल आम जंदा जो गरीब जंदा है वो रहा करती होगी अब्टेंड एविदेंस के हैं यूज वाटर रिजॉर्ब यहां पे दिखा गया यूज वाटर रिजॉर्ब आडवांस्ट वाटर मेनेजमेंट सिस्टम दिखा गया लाज साइज इंक्रिप्शन दिखें गया है विथ 10 मार्क्स आफ इन हरपन स्क्रिप्ट लोकेशन इसका पाकिस्तान इस पासल स्पेशल चीज क्या इसमें इस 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 इडिवाइड इंट टू के टेग्राइज पार्क यहां यहां पर पाए गया है यह भी जो है सुर्कोत दा यह अभी जो है कच्छ डिस्टिक अफ गुजरात में नहीं है सुर्कोत दा जो है यह भी कच्छ डिस्टिक गुजरात में यहां पर गलत दिया हुए जोस्तों यह सुर्कोत दा जो है अभी यह पाकिस्तान में तो कच्छ डिस्टिक गुजरात यहां पर गलत दिया हुआ है दायमाबाद दायमाबाद इसकी इस पेसालिटी के इस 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 साउधन मुस्ट साइट अप दो इंडर सिबलाइशन क्या मिला एविडिंस मैं ड्राइविंग चैरियूट यहां से मिला है बुल एन राइनू फिगर्स मिलें एसील ऑफ इंडर स्क्रिप्ट मिला है पॉर्ट साउसर कॉप वह गिरा है यहां से म कितर इसकी करेक्टरिस्टिक की बात करें तो तीन लेवल फ इंडर स कल्चर यहां पी देखें गाहा सबसे पहले इंडरस बाली सिबलाइशन का इसे पी बाद एम स्टेज में लेटर भी ब्र fears यह एंडर्ड होने लेन रगा तो लेट स्टेज भीसका है और दिवाइन सब्सक्राइब तो तीनों स्टेज जो पाया गया है वह बाना वली यह पाया गया है and क्रिस क्रॉस रोड से यहां पर दिखाएंगा है जिनरली रोड का जो है पैटरन सारे जगह जो है रेक्टेंगुलर पेटर्न था एक दूसरे को 90 डिगरी के एंगल पर काटने का पेटर्न था लेकिन यहां पर जो रोड्स देखे गए थे इसा कुछ रोड्स देखा गया है और डिवाइडिंग इंटू ग्रीड ग्रीड पैटर्न कुछ इस तरीके का पैटर्न क्रिस्क्रोस लुट में ऐसा यहां पर देखा गया ग्रीड में बना दिया है और लापीज लजॉली और कर्नेलियन बीट से हां पर देखें गाएं लोसे ट्वाइब पूस्टा है कई बार कि यह जो हल है खिलोने जैसा वह कहां से दिखा गया है आमिला तो यह मिला है बाना वाली से और सील और वेट्स यहां पर मिलेए हैं खोते हाब दिस्टिक हरियाना में पड़ता है यह सैट रोपर जो है रोपर एगेन इस पाकिस्तान रोपर एक ऐसा साइट है जो पण्जाब में मेर्न पें पॉपनगर त्योंडन अपहु है है झिसकिन रूप नगर बोलते हैं यहां पर in and च्रट के भिट मिलें मिलें तभेड सथ के एंट पूस्ता है यहां पांड़ मोड़न मिलें। पर लोकेशन पंजाब में बता ही दिया इंडिया में अन दे लेफ्ट बैंग अफ सतलाज रिवर चले कुछ और इंपॉर्टेंट फैक्ट देखेंगे साइट से रिलेड़ेट बाला कोट एक साइट है यहां पर एविडेंस पीसे सब बैंगल्स मेड अफ सेल मिला है मांडा म से इंडास से स्क्रिव पीन मिला है नौसारों साइट है यहां पर इविशम वर्मीलियन यून फोर Jr मिला है रंगपूर रंपूर मिली लोथल दो वृटु अफ हूरकुलर मिले से काली बांगा में कॉपर स्टैच्व मिला है और हडपा से पिक्चर अफ प्लांट ग्रोइंग फ्रम बूम मिला है हुलास से इंडस स्क्रिप्ट कंटेनिंग सील मिला है सुथ का गेंदोर से हमें रिमिनानट अफ क्ले बैंगल मोहन जदालों से जॉयंट ऐनिमल सकॉल्चर मिले हैं हमें बोडी के सीब का हेड़ एलिफें टीक है कोटन की खेति सबसे पहले बेंडरे इन हैं विटेंज नहीं किया था हिंद बाइंग अंशेलिंग वाज डवाइंग बाट्र सिस्टम बाट्र सिस्टम क्या होता एक समान आपके पासं से सब्साहिस एक्षेंज करोगे आइच सॉद बाट्र सिस्टम वेट ऑफ इंडेस सिबीलाइशन वेर में और II cub commence was देटें गफ क्यूभीकल कुविकल कुविकल वेट यूज कम थे कुछ Bloomberg क्यूभ्र मेरे बना वेट वनगहर कूझिस तरफ्ट्रिकीय एक Cute क्हाद पर लॉस्क वैक्स चाहिंए पहले क्हा करेंगे सव एक व्यूह की Hybridadores बना लेंगे उसके ऊपर एक कुछ मिट्टी से कवर करेंगे और उसमें इक छेद बना देंगे ठीटित और बाद में उसको प surnäधाद देंगे गरम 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 करके पिंगए तो wax तो निकल जाएगा उसमें फिर metal बर देंगे और वो metal का metal का स्कुल्टर बन जाता है यह lost wax technique यह भी honeycomb method कहते हैं most of the sculptures have been obtained from the animals and birds okay and most of the seals are made of sti-type sti-type material है अब अगर आप deep में जानना चाहो तो आप NCRT refer कर सकते हैं the highest marking on the seals of index civilization is one horn bull ठीक है one horn bull and then the bull with hump यह highest marking है seals का मतलब maximum जो seals है उस पर यह मिलता ही मिलता है important sports उस समय का dice हुआ करता है dice जो है उस समय चोगान जिसको बोलता है ना dice dice खेला करते थे लोग excavated from Mohan Jodhara से क्या excavation में हमें क्या मिला है योगी पसिपती सीव सील मिला है यह सील में कुछ इस तरीके का सील है योगी ऐसे बैठा हुआ है ऐसे बैठा हुआ है और इसके left में rhinosaur है rhinosaur है फिर buffalo है और इसके bottom में नीचे दो दो डीयर बैठे हुआ है और इसके right side में स्वरी लेफ्ट इदर होगा राइट इदर होगा हां राइट राइट साइड में इस साइड मतलब टाइगर और इलिफेंट तो यह पूछता है कई बार पूछा हुआ है टोटल छे निमल है पांच डिफरेंट टाइप के हैं तो नीचे जो डीयर है वह दो है और टाइप जो है एक ही है तो राइनोसौर है भुफैलो है टाइगर इसका आइरन का नॉलेज नहीं था और और नॉलेज अफ गोल्ड सिल्वर कॉपर प्रोंज इनको था यूज अफ हैंड ड्राइविंग स्पिनिंग यह किया करते थे आइडल वर्शिप किया करते थे लाइक अफ एविडेंस और रिमेंस ऑफ यहां पे कुछ लिखा नहीं चलो कोई नहीं वेदिक पढ़ेंगे वेदिक पीरियोट ठीक है इंडस सिवलाइशन हमने देख लिया है तो चलिए वेदिक पीरियोट देखते हैं वेदिक पीरियोट में आपको सबसे पहले वेदिक का मतलब समझना चाहिए वेदिक का मतलब होता है वेद का मतलब होता है और वेदिक जो है यह originated हुआ है वेद सबसे originated हुआ है और वेद का meaning जो है वेद का meaning जो है क्या है दोस्तों वेद का meaning है knowledge क्या है वेदिक का meaning है knowledge हमें से याद का meaning knowledge ते घादना कि जो है वेदिक सिवलाईसिटाइशन जो है just जैसे तो फ। जैसे नयाँ सिबयाईशन जादा जिसका नाम था वहेदिक सिबलाइशन तो बेद का मेंनें हिस्ट्री है वेद जो है मेन सूर्स है आर्यान हिस्ट्री का और वेदिक लिट्रेचर जो है इट इस अट्रिबूटेट इस लोग का बहुत मानना है कि कई सारे थियोरी दी गई है कि आर्यान्स थे कि सेंट्रल एसिया से आये थे कुछ लोगों ने कहा था कि कहीं और से ही आये थे तो थियोरी में थोड़ा सा ओपिनियन में डिफरेंस है बड़ देख लेंगे इंडस सिवलाइशन से रिलेटेड यह देखी लिया था हमने वेदिक पिरियेट को दो भागों में बाटा जा सकत है वेधिक पिरियेट को दो भागों में बाता जा सकता है पहले है जिसका ताइमिंग था 1512 से लेकर 1000 सी के बीच है और दूसरा है पोस्ट वैधिक पीरियेड जिसका टाइमिंग है एक हजार एक से लेकर 600 वीची कि आसपास ठीक है कर रिक-वैदिक पीरियंट पूस्ट-वैदिक जो है L.D. कल का मानना है और इसके अलावा ब्रहमार्शृ ब्रहम्हा स्री जो कंट्री है यह मानना है पंडित गंगा गंगानार्चा का सब्थ शिंधु मानना है कि डॉक्टर और अबनी अबनी नास चन्द्र का मानना है कि यह जो इनका जो ओरिजीन है यह सब्ट सिंधू कंट्री है सब्ट सिंधू कंट्री है इसके अलावा देविका एस्टेट मुल्तान जो है यह मानना है डी एस त्रिवेडी का गौडन चीडली का मानना है कि यह लोग जो साउधन रसिया से आयते हैं सेंटर लेसिया Max Muller का जो की काफी acceptable है यह पूछता है कि नौर्थ पोल या फिर Arctic region ये मानना है पंडीत बाल गंगाधर तिलक का Arctic region जो है पंडीत बाल गंगाधर तिलक का मानना है और तिबत माननना है स्वामी दयानन सरस्वती का तिबत जर्मनी मानना है हार्ट और पिंका का और हंगरी मानना है डॉक्टर गिल्स का हंगरी मानना है तो थोड़ा सा dispute है कोई नहीं आगे बड़ेंगा वेदिक लिटरेचर का अगर बात करें तो most ancient इंडियन लिटरेचर ट्रेडिशन में इनको माना जाता है चार वेदा जो हैं, चार वेदा बहुत important, रिग वेद, यजुर वेद, साम वेद और अथरवेद, सबसे नया इसमें अथरव वेदा है, सबसे पुराना इसमें रिग वेदा है, तो कह सकते हैं कि सिक्वेंस में ही एरेंज़ है, रिग वेद, यजुर वेद, साम वेद और है चारपाट क्या है सम्हीता ब्रामना अरन्य करूपनिसर चारवेदा कौन है रिग वेदा योजिर वेदा साम वेदा नथरवेदा रिग वेदा से लेटेट कुछ फैक्ट्स की बाद करें तो यह oldest टेक्स्ट माना जाता है वैदिक लिटरेचर का ओब्यसली है ही यह oldest इस प्रेयर्स है टोटल इसमें 10 मंडल है दस मंडल है और 1028 यानि कि 1028 हीमस है और 10552 रिचा है 1028 हीमस हैं और 10552 वर्से या फिर इसी को रिचा कहते हैं 1028 जो सुक्त है उसमें से 1017 सुक्त जो है वह सकाल के है सकल के और ग्यारत सुप्त जो है बाल बाल खिल्या के है बाल खिल्या के है मेंसन कहां कहां है फर्स्ट मेंसन जो है वर्ड वर्ना वर्ना गोत्रा सुद्रा का इसमें वर्ना है रिगवेद ही ऐसा वेद है जिसमें पहली बार मेंसन मिलता है वर्न सिस्टम का गोत्र का सुद्र का इसमें मिलता है गयतरी मंत्र creator क्यों थे विश्वा मित्र थे ये भी रिगवेद का ही पार्ट है no mention of iron iron का इसमें कोई भी जिक्र नहीं है description of 21 reverse in नाडी सुक्त नाडी या नदी सुक्त कह सकते है 21 reverse का जिक्र मिलता है नाइन्थ मंडल जो है इसमें all 114 सुक्ताज are dedicated to sum तो कह सकते हैं कि 9 जो मंडल है वो सुम से related है 114 इसमें सुक्त है ठीक है 114 इसमें सुक्त है पुरोहीत जो होता पुरोहीत को होता भूलते थे ब्रामिन को एत्रिया और कॉस्टाकी और पुरुष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् collection of mantras sung during the occasion of yajan yajan मतलब yagya yagya के दौरान जो भी mantr पढ़ा जाता है उसका जिक्रिस में साम बेद में है mantras इसमें बहुत ज़्यदा है the priest to sing mantras mantras जो priest जो गाते हैं उसको उद गाता बोलते है और total of 1875 verses है major branches का है kothuma ramayaniyya और jaminya इसके major branch है brahman text जो है brahman text यह है तंद्या और 25 इसका brahman text है ठीक है अब देखेंगे हम यजुर वेदा देखेंगे यजुर वेदा जो है collection of hymns और ritualistic formulas का जो है इसमें संकलन है इसको दो भागम बाटा गया है pros and verse में दो भागम बाटा गया है तो यही एक वेद है जो कि pros और verse दोनों में है दो इसके branches है krishna यजुर वेदा है in pros and verse है sakul यजुर वेदा है only verse में है krishna यजुर वेदा जो है pros और verses दोनों है और सुक्ल जो है krishna और सुक्ल है सुक्ल जो है इसमें only verses है only verses है ठीक है last part जो है इसका ये आईसो इशो पनीशद है related to spiritual thinking है ब्राम्हन टेक्स्ट की बात करें तो इसमें सत्वत्पत ब्राम्हन है तैतेरिया ब्राम्हन है और अधवर्यू की बात करें तो priest who performed the ritualistic sacrifices उसको क्या बोलते है इसमें इसको बोलते है अधवर्यू अथर्ववेद जो कि last वेद है इस सीरीज में collection of 20 parts है इसमें 370 सुक्त है और 5987 इसमें मंत्रा है और इसमें जादू टोना बहुत सारी चीजे इसमें में इसमें की गई है आउट अप टोटल 5987 मंत्राज 1210 मंत्राज आर अफ रिगवेदा ब्रह्मा प्रिष्ट चैंतिंग मंत्रा अफ अथर्ववेदा और दो ब्राश इसका पिप्लाध और सौनक इसके दो ब्राश है ठीक है मैंसनच इसमें क्या-क्या किया गया मैंशन मगत मगत का जिक्र है इसमें अंग का जिक्र है अथर्ववेद का कि री मोट स्टेट की तरए इनको जिक्र किया गया है सभा और समिती दो डौटर बोला गया है प्रजापती का इसमें बोला गया है अथरोवेज में ब्रामन टेक्स्ट क्या है गौप Woah… गौपत सभी गौपत ब्रामन इसी का पार्ट है ठीक है सत्पत ब्राम्हन के बारे में थोड़ा से जिक्र करेंगे क्योंकि इसका इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा हो जाता है स्पेशली हिस्ट्री ट्रिटोरियल हिस्ट्री की भी बात करें तो इसमें काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है जैसे कि पहली बार बिहार का मेंस पुरु रवा ओर्वसी इसमें इसमें में से पुरुस मेधा यजना डिस्क्रिप्शन इसमें में सेने वाइफ जो है हस्बेंटर हाफ होगी ये लिखा गया है इसमें कुरू और पंचाला जो है इसमें बेस्ट रिप्रेजेंटेटिटीव वेदिक सिविलाइशन का इसमें जिक्र किया गया है और राज सुया जो यह किराए जाता है उसका भी जिक्रिस में मिलता है इसके अलावा बात करें दसराग्य वार जो बैटल अफ टेन किंग्स वाला वार है यह मेंशन किया गया है सेवन्थ मंडल रिगवेदा में जिसमें आर्यन और नौन आर्यन का पार्टिसिपेट्शन है यह लड़ाई है यह फाइट किया गया था पुरूसनी रिवर रभी रिवर जिसको बोलते है वंच जान और फाइव स्मॉल ट्राइप्स एलीन पक्त भाला भाला नास सीवा किंग अफ विष्ण लिन जो दस किंग्स हैं इसमें पार्टिसिपेटेट्ट थे सुदाज जो था वह फाइनली विन किया इसको जीता और प्रिष्ट जो था इसका वह वसिस्ट था इसका प् प्रिष्ट मेंनिंग होता है डिसाइपल सेटीं इर इस टीचर फॉर एटेंडमेंट फ्नॉलेज़ उपनिशद का मतलब होता है कि वह दिसाइपल होते हैं इस पाटिकलर अब लोग इस लाइन में देखेंगे स्वेतासवर जो है यह फर्स्ट मेंजन किया गया है सालवेशन का और अपनी सद एक इसमें लिखा गया है चंदोग्य उपनिसत जो है उसमें ब्रह्मनाचारे ग्रिहस्त वानापस्त तीन आस्रम जो है इसमें में इसके अलावा लेजंड अफ सत्यकाम जवाली सत्यकामा जवेली के में इसी में फिर जवालूपनिशत जो है जवालूपनिशत चार आस्रम इसमें मेंचन किया गया है ब्रह्मनाचारे ग्रिहस्त वानापस्त और सन्यास्त मुंडक मुंडक उपनिशत जो है इसमें सत्व में हो जयते यहीं से लिया गया मुंडक उपनिशत से और कठोपनिशत जो है यहा वर्ड दुसरे तरफ उसका मीनिंग तो क्रिश्न आयास एक वेदिक वर्ड है इसका मतलब होता है आईरन कुसीद एक वेदिक वर्ड है इसका मतलब होता है डेप्ट कुसी दीन भी एक वेदिक वर्ड है इसका मतलब होता है लेंडर तक्ष का मतलब होता है कारपेंटर वेकना वेकनत का मतलब होता है इंट्रेस्ट असर पर स्पैस का मतलब होता है स्पाई स्पैस का मतलब होता है स्पाई अब मेजर रिवर्स देखेंगे उस समय के वेदिक पिरियट के तो मुस्ट सेक्रेट रिवर जो है यह माना जाता है सरस्वति को इसका दूसरा नाम भी है सरस्वत मेर्वार्टी कोई नदी नदी तंमा या फिर देवी तंमा या फिर मातरी तंमा बोलते हैं तो जो है इंपोर्टेंट या पे कीवर्ड है सरष्वति इंडेस को सिंदु नदी भी कहते है और दो सबसे ज़्यादा बार इसकी जिक्र हुई है अधर नेम से इसके हीरा हीरन नी यानी यानी की नेम गिवें टू डू टू दे एकुनॉमिक इंपोर्टेंस फिर इसका जो है परवत जो है लाज वाटर वड़ी इसका माना गया है कुछ और इंपोर्टेंट देख लेते हैं नाम है यह सारा इदर और उससे रिलेटेड जो उसके मीनिंग है दिया गया है ग्रामिनी जो होता था वो वैदिक पिरियेड में विलेज हेड को ग्रामिनी कहते हैं विस्पती जो था वो चीफ अफ क्लाइन था मतलब एक समूदाय ह उसको जो है विस्पती यह लोग बोलते थे उपाध्याय जो था उपाध्याय पध्याय क्या था यह टीचर था जो कि टीच करता था जो पढ़ाता था क्या बेदा फॉर सस्टेनेंस और सभा और समीतियां यह मेंसन है अथर्व वेदा में सभा जो था इंस्टिचूशन था एलाइट या फिर एजड लोगों का आज के डेट में जो राज सभा है वो ऐसा मान लो समीती जो था जैसे कि आज के डेट में हमारा लोग सभा है उस टाइक का यह हुआ करता था और यह लोग आजिगान का अर्यान का वुरुल था नगरिये नहीं थे रूरेल थे और अस्म चक्र यह राहत पुली के द्वारा खीचा जाता था बिजनेस जो थे मरिस घ्रकार के fragट अर्यक्षूसारी इंडस वैली भी बाटर पे ही था और ये भी बाटर सिस्टम पे ही था बाटर सिस्टम में क्या होता है मालो आपके पास कोई समान है और मेरे पास कुछ और समान है मालो आपके पास चावल है मेरे पास गेहू है हो सकता है कि मैं चावल आपका मेरे को जरूरत है तो मैं अपना गेहूं देखे और गेहूं आपका जरूरत है तो मैं एक्सचेंज किया जा सकता है इस तरीके से ट्रेड होता था इस तरीके से बिजनेस हुआ करता था तो यह बाटर सिस्टम कहते इसको एकरत का मतलब होता है सुपरीम रूलर अथरवेदा के हिसाफ से इसके अलावा यम जो वाल्ड वरल्ड फडड हुआ करते थे त्री वर्ग फिवर्ग जो था धर्म- अर्थ- और काम से रिलेटीट था यह और पूरु-शार्थ जो था घंतर्म- अर्थ-काम और मोक्ष से रिलेट... अब हम Chief व्रिगवेदिक Gods की बात करेंगे तो सबसे इंप्रेंट गॉड कौन थे और उससे लेटेट जो भी गॉड्स हैं उनकी जिक्र करेंगे और God of Earth God of Sky और God of Space स्पेश्लियमन का डिस्कस करेंगे तो गॉडव अर्थ पे जो जो कोड है उसमें प्रिथवी सुम, ब्रिहस्पति और अगनी को माना जाता था प्रिथवी सुम, ब्रिहस्पति, अगनी इसमें कीछ points है एक है करके देखेंगे सूम से डिलेटेट क्या दिया है he was the third most important deity all the mantras of ninth mandal of Rig Veda are dedicated to him यह कई बार पुछा जाता है अगनी he was the second most important deity he was second most important deity 200 hymn जो है अगनी के लिए Rig Veda में devoted है और सबसे important god थे इंद्र, इंद्र के लिए 200 hymns जो है dedicated है किसके हिसाब से तो Rig Veda के हिसाब से अब हम god of sky की बात करेंगे god of sky जो है उसमें वरुन की जिक्र करें इसमें कई सारे आता है जैसे कि विष्णू, मित्र वरुन, सूर्य, अस्विन और हुशान आता है तो वरुन की बात करें वरुन was the god of sea God of sea को वरुन कहते थे and the regulator of ritz head of the moral order and ritz या गोपा भी बोलते थे इनको and pushan जो थे, pushan was the god of plant and medicines goats used to pull his chariot, इनकी जो chariot थी वो बकरियां जो है बकरे बकरियां खीचती थी क्योंकि ये god of plant थे medicines थे और सबसे ज़्यादा जो plant का यूज कौन करता है, goat ही तो करता है इसके अलावा god of space, god of space में कुछ नाम है marut, pranjayya, indr, rudr, आपा और वायू इसमें जो indr है ये पूरा ही इस वेदिक पिरियेड में most important diet ही हुआ करते हैं और ये पुरंदर इनका नाम है दूसरा the destroyer of forts भी इनको माना जाता है lord of world माना जाता है इनको इनके लिए dedicated है रिगवेदा का धाई सोहिम and war leader of aryan god of rain भी इनको बोला जाता है तो बहुत important god ये indr हुआ करते थे बैदिक पिरियेड के इसके अलावा बात करें विराट पुरुस की विराट पुरुस की तो from arm जो विराट पुरुस है या फिर ब्रह्मा कहले तो इससे इनके different अंगो से decide किया गया है different सारा बर्गो को different type के बर्ग जैसे की माना जाता है कि विराट पुरुस के मुख से मुख से विराट पुरुस के मुख से origin of Brahmin होता है और उनके भुजाओं से यानि कि Arm से origin of छत्रिये होता है उनके Thai से origin of Vaisya होता है और के चर्णों से origin of सुद्रा होता है ऐसा विराट पुरुष से के अंगों सेैसा माना गया है यह वेदिक पीरियड में ठीक है रिग वेदा की बात करें तो रिग वेदा में फ्लो चार्ट देखे थोड़ा सा इसमें बोला गया है कि रिग वेदा वेद त्राई की बात करें वेद त्राई की तो तीन वेद इसमें जोड़े गए हैं उसमें रिग वेदा है य ईगवेद, सामवेद, यजरुवेद, चारवेदर आजाएंगे फिर इधर आजाइए फ्लोचार्ट में ही देखते हैं कुछ और पंच जन की बात करें तो इसमें अनू, द्रुहया, पूरू, यदू और तूर वासू इसमें आते हैं पी, विदाँग, विदाँग जो हैं कई सारे विदाँग हैं जैसे कि education शिक्छा है, शिक्छा विदाँग, जोतिस विदाँग, astrology, कल्प विदाँग, शन्द विदाँग, वर्स, निरुक्त, और प्रग्रामर यह पांच जो है पांच नहीं छे इसमें बेदांग है छे बेदांग है ठीकि यह आपको याद रखना पड़ेगा इसके अलावा रिगवेदिक एरा में रिवर्स और उनके कुछ नेम और उनके पुराने नेम ऐसा भी कर सकते हो और रिगवेदिक एरा के रिवर्स और उनके नया नाम आज के डिट में हम यूज करते हैं वह एक बॉक्स में दिखाया गया है अक्षिनी चेनाब को बोला जाता है विपासा वियास नदी को बोला जाता है परुषनी रभी को सदा और इसमें सवाल बनता है तो अप्षिनी चेनाब को बोला जाता है भी पहसा ब्यास को परुषणी रभी नदी को बितास्ता छेलम म को सदा नीरा अंधक सुदूद्री सतलज को और डिश्डवाती लगगर को मना गया है ठीक है अ ब हम देखेंगे जैनीजम। उससस दाम नीचे चलेगे क्या है अधिक है अधिक है हाँ रिग वेदिक में मंडल देखेंगे और उसके ऑथर फर्स्ट मंडल के मतलब दस मंडल है ना दस मंडलों के अलग-अलग ऑथर है पहला जो मंडल है इसके ऑथर का नाम है मधू चमदा या फिर मेगार तीथी इसको बोलते हैं सेकेंड मंडल के है ग्रित सामद धर्ड के है बिश्वा मेत्र फोर्थ के है वाम देव्व फिट के है अत्री शिक्स्त के है भारत द्र्वाज ऱ्युम्दा इंदराः शाची और अदर्स महावीर स्वामी इससे पहले यदर आजेए तो जैनिजमब हम पढ़ लेते हैं जैनिजब का introduction की बात करें तो जैन जो word है ये derive होता है संस्क्रीट word जिन से और जो meaning है जिन का हुसका meaning है winner जिन मतलब होता है बिजेता winner इसके founder जो है आदीناत है आदिनाथ जैनिजम के founder आदिनाथ है और महात्मा जो है निरग्रंथ है फिर अगर पार्सनाथ की बात करें जो कि जस प्री डिशेडर थे किसके महावीर के तो ये 23 तिर्थंकर हुए टोटल जैनिजम में 24 तिर्थंकर थे 23 नमबर का important इसलिए है क्योंकि इनी के बाद महावीर बैठे थे 24 तिर्थंकर बने थे जैनिजम के तो इसलिए इनके बारे में थोड़ा से जाना जरूरी है ये किसके पुत्र थे तो ये अस्वसेन जो की कासी के राजा थे उनके ये followers to follow चतुरियम अब चतुरियम क्या है चतुरियम जो है ये चार चीजों से बना है जो पहला है इसमें कि भहिया सच बोलो truth to speak truth non-violence होना चाहिए avoid violence अस्तिया का मतलब है कि चोरी नहीं आप करना है stealing is prohibited और upper agree मतलब कि आपको कोई भी property अपनी नहीं रखनी है कुछ और important fact दिखेंगे जैन कोंग्रीगेशन फर्स्ट प्रेसिडेंट कौन थे इनका नाम है सुधर्मन और डिवीजन हुआ जैनिजम का तो follower of स्थूल बद्र क्या कहला है स्वेतामबर स्थूल बद्र और भद्र बाहु ने में थोड़ा विबाद हो गया और यह दोनों अलग-अलग स्थूल बद्र के विफ। स्थूल बद्र के विश्वेतामबर कहला और जो follower बद्र बाहु के वह दिखमबर कहला रिप्यावária स्वेतामबर से जैन होते हैं जो कि सपेद कप्ड़ा प fulf Argentina होते जो बिल्कुल ही निमीड होते हैं कोई कप्ड़ा नहीं पेंते हैं ए प्रेसिदेंट जो बलबी वाला हुआ था उसके जो प्रेसिदेंट थ है उनका नाम है देवाधिगम जे всемवी शरमाद जे मलिटरेचर को क्या बोलते है इसको बोलते है आगम या फिर थियोरी बोलते है सिंबल और पारसनाद क्या है स्नेक है पारसनाद का सिंबल स्नेक है फाउंडर अजीवक सेक्ट बहुत इंपोर्टेंट कई बार पुछा है यह है मखली मखाली गोशाल मखाली गोशाल जो है यह है founder of आजीवक सेक्ट ठीक है अब हम देखेंगे महावीर स्वामी से related कुछ fact इनका जनम हुआ था 540 BC में कहां जनम हुआ था तो वैसाली के कुंडल ग्राम में या फिक कुंडल पूर में वैसाली में पड़ता है इनका जनम हुआ था इनके father का नाम था सिधार्थ जो की head थे जनांतरी clan के छत्रिय थे ये mother का नाम था तिरिसला बिदेहददता भी बोलते हैं ये sister थी इनकी mother sister थी चेटक की जो की head थे उस समय वैसाली के लिछवी रिपब्लिक के इनकी wife का नाम ये सोदा था और इनकी daughter का नाम था ये जो daughter थी ये सोदा इनकी wife जो थी ये daughter थी कुंडिन गोत्र की कुंडिन गोत्र की ये daughter थी और इनकी पुत्री का महावीर की पुत्री का नाम था अनोजा या फिर प्रियदर्सना भी बोलते हैं इनको और इनके सन इनलो थे जमाली जमाली इनके सन इनलो थे attainment of knowledge को कैवल ले बोला गया है और कैवल ले बहुत important हो जाता है जैनिजम जहां बाता आएगा इसका मेनिंग पूछ लेता है कैवल ले का मेनिंग क्या होता है कैवल ले का मीनिंग होता है attainment of knowledge near इनका جो knowledge हुआ था कैवल ले जो प्राप्ति होी थी ये जरंबी का ग्राम में हुआ था on the bank of रिजुपाली का river under the tree of sal इनको ग्ञान के प्राप्ति होती और ये ग्यान कहलाता है केवले after attainment of knowledge that is महावीरा after जब इनको knowledge ग्रहन हुआ तो ये क्या कहला है ये जीन कहला है, ये नी ग्रंत कहला है, केवलीन कहला है, अरहत कहला है ये इनको पहले जो मतलब था, ये जीन नहीं कहला थे लेकिन जब इनको knowledge की प्राप्टी हो गई, केवले की प्राप्टी हो गई, तो इनको केवलीन या फिर अरहत या फिर जीन या फिर नी ग्रंत इनको बोला जाने लगा इनके पहले disciple इनके son-in-law थे, जमाली ये इन्होंने चतुरियम था, जो की पारसनात की थियोरी थी, उसमें celibacy इन्होंने add कर दिया पहले उसमें celibacy नहीं था, ये इस celibacy add किया था महवीर नहीं, तो celibacy add करने वाले महवीर ही हैं और अनेकांत वाद का, और स्याइद वाद का इन्होंने सिथांत दिया था, ये क्या है अनेकांत वाद, इन्होंने स्याइद वाद के हिसाब से बोला कि कोई भी चीज ना 100% सियोर नहीं होती है उसमें कहीं मेभी लगा रहतना चाहिए, और यही concept सही है, क्योंकि 100% सही गलत ऐसा कुछ होता नहीं है, मेभी का concept जो है, यह स्याद वाद होता है और belief in rebirth of karma, इनका थियोरी था यह बोलते थे कि rebirth जो है, कर्मों के हिसाब से होता है कर्म में belief करते थे और rebirth में भी यह belief करते थे, इनका death हो गया था, 527 बीसी में 72 साल तक यह थे यह, पावपूरी में नियर राजगीर इनका death हो गया था ठीक है, अब हम देखेंगे बुद्धिजम से इलेटेट कुछ fact तो बुद्धिजम की बात करें बुद्धिजम जो है इसमें धर्म चक्र परिवातन एक बहुत important concept हो जाता है इसका मतलब क्या होता है आपको समझना चाहिए धर्म चक्र परिवातन का मतलब होता है first sermon first sermon given to five brahmins at sarnath रिसी पतनम जिसको बोलते है अमरिग देव by महात्मा बुद्ध तो यह जो पहली बार जब ग्यान की प्राप्ती हुई न महात्मा बुद्ध को तो महात्मा बुद्ध ने पहली बार अपना सर्मन किया था पहली बार अपना ज़्यान बाटा था अपने पांच ब्रामिन्स को सारनाथ में और इसी को धर्म चक्र परिवर्तन या पर प्रवर्तन धर्म चक्र प्रवर्तन बोलते हैं थोड़ा सब हम देखेंगे जो गौतम बुद्ध थे उनका नाम एचली सुरू में सिधार्थ था इनका दूसरा नाम सिधार्थ था बाद में इनको मात्मा बुद्ध या फिर गौतम कहा जाने लगा इनको ग्यान की प्राप्ती जो हुई 35 साल की एज में हुई इन्होंने घर छोड़ा था 29 साल में इनका इधर से आये तो इनका नाम था मात्मा बुद्ध सिधार्थ इनके बच्वन का नाम था गौतम भी इनको बोलते थे इनकी मदर का नाम था माहा माया जो कि कोलिया से बिलॉंग करती थी फादर का नाम था सुधोधन साक के गौन राजिस के ये मुखिया थे इनका जनम हुआ था मात्मा बुद का जनम हुआ था 563 बीसी लुंबिनी जो कि आज के दिट में नेपाल में है इनकी जो इनका पालन पोशन है अब ब्रिंगिंग प्रजापती गौतमी किया था क्योंकि इनकी मदर का ध्यान थो गया था जल्दी ही इनका मैरेज जो 16 साल में ही हो गया था इनकी वाइप का नाम था यसोधरा और इनके बेटे थे राहुल इन्होंने घर छोड़ दिया 29 साल में जिसे हम महा अभी निस्क्रमन के नाम से जानते हैं उनको ग्यान की प्रापती 35 साल के उमर में होई थी बिम्बी सार एक तरफ परसन है दूसरे तरफ डोनेशन है जिन्होंने बुद्धिजम को डोनेट किया काफी सारी चीज़ है तो बिम्बी सार ने बेलु वन भिहार दूनेट किया था और क्रसेंजीत ने पूबरम भिहार जो दूनेट किया था लिच्वी ने डूनेट किया था कुटंग गरह साला भिहार और अनथ पिन्डक ने क्या था जेतवन विहार जेतवन विहार कुछ और important fact देखेंगे four noble truth time का क्या क्या था दुख है वो ला कि संसार में grief है दुख है और दुखों का origin जो है origin of grief जो है समुन्दया बोलते हैं उसको दुखों का कारण है ऐसा माना जाता है और दुखों का निरोध है निरोध भी है cessation of grief और उसके लिए इन्होंने बोला cessation of grief के लिए अस्टांग मार्क को अपनाना पड़ेगा ऐसा इन्होंने बोला तो यह चार noble truth है और मुस्ट पब्लिसंटी जो है कोसल में इसका हुआ भाहमेनिजम बुद्धिजम का जो की स्रावस्ती कोसल स्रावस्ती जो है इसके राजधानी 21 सेजन हैविटिट यहां पर बनाए कहते है और महात्मा बुद्ध की और बात करें, तो महा परिनिर्वान इनका, मतलब इनके मिर्तिव जो है, कुसी नगर में हुई थी, तो यह पूछता है कि मिर्तिव को क्या बोलते हैं, इनके जो ग्यान की प्राद्टी हुई थी, सर्मन किया था, उन सब का एक नाम है, तो मिर्तिव को महा परिनिर्वान बोलते हैं, ठीक है, महा परिनिर्वान, कब हुआ था, 80 साल के उमर में यह, 4-3 BC में, कुसी नगर जो कि उत्तर प्रदेश में है, उत्तर प्रदेश का जीला है, महां पर इनका द्यान तुआ था, लास्ट आवर जो है, इनका लाइफ का, वो जो है, उसमें देखेंगे, तो इनका लास्ट रेनी सीजन भीता था बेसाली में, चुन्ड इन पावा फेड और इड लास्ट सर्मन इननों दिया था, सुभद इन कुशी नगर में, लास्ट सर्मन इनका था, ठीक है, उसके बाद इनका द्यान थी हो गया था, एट फोल्ड पाथ इननों ने बोला, कि दुखो को निरोध के लिए, एट फोल्ड पाथ आदमी को अपनाना चाहिए, जिसमें इननों ने बोला था, कि राइट भीव होना चाहिए, एक आदमी का, राइट भीव होना चाहिए, इंसाइट से ग्लेटेड बात करें प्रग्या से ग्लेटेड तो इनों ने बोला कि right भी होना चाहिए अच्छी सोच रखना चाहिए right speech अच्छी बानी सत्वानी बुलनी चीए right resolve होना चाहिए फिर इनोंने बोला morality से related कि Right conduct होना चाहिए right effort होना चाहिए right livelihood होना चाहिए Meditation के लिए बुला कि right mindfulness होना चाहिए और right समाधी होना चाहिए थिक तो यह सब कुछ art fold path इन्हों ने बोला right view right speech right resolve right conduct right effort right lible right mindfulness और right समाधी जो कि आज की डिट में भी इसको अपनाया जाए तो आपको benefit बेनिफिट ही मिलेगा बहुत जादा बेनिफिट मिलेगा कुछ और इंपॉर्टेंट देखेंगे तो फोर सीक्वेंस आफ सीन्स जो है रिस्पॉंसिबल है और बुद्धाज सेंटिसिजम यह बाहर निकले थे घर से अपने अपने रथ पे बैठके जा रहे थे मार्केट देखा एक डेड का बॉड़ी देखा और एक बहुत ही खुश मिजाज एक सन्यासी देखा एसेटिक देखा तो इनके मन में उसी समय कही न कहीं इनका हिर्दय प्रिवर्तन हुआ और यह सीन जो है चारो सीन है यह बुद्धा का जो सन्यासी जीवन है उसके लिए रिस्पॉ पहली पार जब इन्होंने घर छोड़ा था तो सबसे पहले किस्से मिले थे तो यह मिले थे अलार कलाम से जो की टीचर थे एक साख फिलोसफी के नियर वैसाली में इनसे इनका मुलाकात हुआ था और जब यह राजगरी पहुँचे तो इनकी मीटिंग हुई थी रुद्रक रामपुत्र से रुद्रक रामपुत्र से यह भी पूछ लिया जाता है नॉलेज इक्विजिशन जो है इनका इनको मिला था ज्यान की प्राट्टी हुई थी अड़ एज अफ थर्टी फाइव नियर ऑन दे नाइट अफ बैसाख बैसाखी के दिन फुल मून डे को इनको ज फिंकी जान की प्राट्टी हुई थी अपि सबंदर बोध ही ट्री या फिर इसको उंप फिग ट्री बोलते हैं तो फिघ ट्री बडी नहीं ये ट्री आज भी है आज भी अगर आप बहुत गया जाओगे तो ये आपको ये जो पेड़ है देखने को मिल जाएगा एक्जाम देश्टी से बात करें तो इनके फॉलोवर्स जो हैं बुद्धिजम के उनको दो भागों में बाटा जा सकता है इनके फॉलोवर को दो भागो फैर फिमय लवर्श पर आ जाएंगे इनको गॉद्धा को एक और नाम से जाना जाता है ये नाम है लाइट अफेसिया लाइट अफेसिया के नाम से गॉत्वद्धा को जाना जाता है और किसने कहा था ओधर अफ्व डॉट्व पोईट्री बूद्वक ऑल्लाइट आफ फे बुद्धिजम को दो भागों बाट दिया गया था हीनयान और महयान में ठीक है तो हीनयान का जो लिटरल मीनिंग होता है उसका मतलब होता है deficient vehicle और महयान का मतलब होता है great vehicle बुद्धा यूस्टू say about his sect मिडिल पाथ मध्यम बर्ग जो है मध्यम प्रतिपाद जो है मिडिल पाथ जो है अपनाने के लिए बोलते थे कि ना आपको बहुत ज्यादा आगे निकल जाना है किसी से ना बहुत ज्यादा पीछे निकल जाना है अगर आपको सुखी जीवन जीना है तो मध्यम पाथ अपना प्रतिक जो है यह एक लोटस बूल से दिखाया गया है लेफ्रि– जब चोड़े थे हों तो इसको घोड़े से दिखाया गया जब इनको ग्सापी दिखोया गया है- पीपल यानि की बौध ही ट्री से दिखाया गया है और निर्मान जब मिला था इनको फुट प्रिंट से दिखाया गया था और जब डेथ हुआ तो डेथ का जो सिंबल है वो है स्टूपा इस्टूपा जो है डेथ का सिंबल है बिसिकली जितने भी स्टूपा आप देखते होना डॉम-like structure वो स्टूपा पे उस स्टूपा में कही जो bodily remain है इनका दैहिक जो इनका remain है वो रखा गया है या फिर उनके इनसे लिए जो बस्तूएं है वो उसमें अंदर दभी हुई है नेक्स्ट है एजुकेशन सेंटर गुद्धिजम के नालंदा है जिसको बनाया था किसने कुमार गुप्ट ने गुप्त बंस का सा सकता यह फिर बल्लवी है और विक्रम सीला जो कि धरमपाल ने इस्टेबलिश किया था जिसको बक्तियार खेलजी ने डिस्ट्राय किया था ठीक है अब हम देखेंगे त्री रतना बुद्धिजम के तीन रतन है एक तो उसमें बुद्ध है धम है और तिसरा संग है बुद्धिजम क कि बिने पितक से जान किया है। स़ंग में जो भी रहते थे आपने इस सथे पितक है जितना चाहिए। और अभिधम अपितक में, philosophical theory जो है गौतम बुथा की, जो उन्होंने बाते करी, जो philosophical, जो theory दी, philosophy दी, वो इसमें जिक्र किया गया, अभिधम अपितक में, ठीक है, philosophical theory को इसमें दिया गया, अब कुछ और words है, और side में meaning है, वो देखेंगे, चैतन, चैते का मतलब क्या है, चैते का मतलब है, burial term for keeping, mortal remains of great men, चैते का मतलब है, बिहार का मतलब क्या है, place of residence of monks, and stoop का मतलब क्या है, place for keeping the selected bones of dead, ये मतलब होता है, ठीक है, first, जो है, जो Buddhist council हुआ था, Buddhist council के बात कर रहा है, तो पहला जो Buddhist council हुआ था, वो इनके मीर्टिव के साल में ही कर दिया गया था, और 4-83 BC में ये किया गया था, और इसका location था, राजग्री, जो कि मगत की उस समय राजधानी हुआ करती थी, राजग्री के सब्ध पर्नी केव में ये हुआ था है, वजन इसका, और इसके president थे, महा कस्यप, महा कस्यप, ठीक है, और इसके ruler उस समय कौन थे, मगत के, ruler थे, हर एक डाइनिस्टी के अजाध सत्रू, फिर आएगा second council, second council का year जो है, एकदम 10-100 साल बाद है, 483 के 100 साल बाद है, यानि कि 383 BC में है, और location जो था, इस बार का, ये वैसाली था, जो की बालुक करम, करम विहार जो है, वैसाली में, यहाँ पर ये आयुजन किया गया था, इस बौध संगिती या फिर कह सकते हैं, बुद्धिस्ट काउंसिल, प्रेशिडेंट थे, इसके सभाकामी, सभाकामी इसके प्रेशिडेंट थे, और सबकमीर जो है, इसमें प्रेशिडेंट थे, ठीक है, रूलर जो थे, काला सोक था उस समय, काला सोक इसका रूलर था, ठीक है, फिर आगे बढ़ेंगे, थर्ड, थर्ड जो काउंसिल हुआ थ देता है करेंसे 251 बीसी भी देता है चलिए इसके इसाफ समाएं तो 247 बीसी लोकेशन कहा था पाटली पुत्रा प्रेसिडेंट कौन थे मोगली पुत्तिसा और उस समय राजा कौन थे मगत के तो वहिया राजा थे मौरेवन्स के असोग प्राथ चौथा और लास्ट है यह व असोगोस असव गोश्ट किया ने कौन सी बुक लिखे थी वह आप मुझे बता देना कमेंट कर के चलो मैं ही बता देता हो बुद्व चरिट की रस्ना के थी आसोगोस्ट ने इक्जाम देश्टी से देखें छे एक जाम देश्टी से कुछ और पॉंट्स देखें तो यहां पर आपको दिखरा है डिवीजन इन बुद्धिजम तो बुद्धिजम में डिवीजन क्या है एक तो महा संगिक महा संगिक या फिर सर्व सर्वस्ताविदीन यह इसको बुला जाता है इसके महा कश्र थे और स्थाविर ऐसे लोग थे या फिरावादी जो कि एंटी चेंज थे इसके लीडर थे महा कच्चायां महा कच्चायां ठीक है अधर रिलेटिट फैक्ट की बात करें तो फोर्थ उसमें बुद्धिजम एक्स्प्लीसिली एक्स्प्लीसिटली गॉट स्प्लीट इंटो हीन्यान और महायान यह काउंसिल हुआ था कसमीर कुंडगराम में कसमीर में हुआ था यह और कनिष्क था उसमें सासक नगार्जुन दो ओर इजन ओर इजनेटर अफूर फ्यूचर बुद्धा मैत्रिया बोला गया और सनिक्तवाद सनिक्तवाद का प्रिंसिपल जो है वह भी बुद्धा नहीं दिया था अब देखेंगे सैविजम से रिलेड़ेट कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट सीवाज वर्षीपर को सैव बोला जाता है इंडियाज ओल कि तुन्हार इतली हो गोला जाता है श्यूचर ओलोको सैंटियागय प्रदरस्तित कियागय प्रिप्शन उसमें क्रिएटिंग सिवा केव वह बिल्ट किया गया था वाई कमांडर अफ दचन्द्रगुप दूतिये वीराशेन के गारा और उद्धेगिरी हिल्स पर फिर अगर सीव टेमपल की बात करें तो कंदारिया महादेव टेमपल जो है खजुराहो में इसको बनाया था चंदेल रूलर ने और के लास टेमपल जो कि इलोरा वॉला तेमपल है इसको बनाया था रास्ट कूटो ने इसको बनाय था राष्ट कुटो लो सेयव सेक्ट एक्वाडिंग टू वमन पुरान यहां पे सेव जह यहां पे देख रहा है और पसुपत के फाउंडर थे लकु लिसा यह एक अवतार अव्यूत सीवा थे अवतार अव्यूत-व्यून सेक्ट्स थे फिर आता है इदर कपालिक कपालिक इंकार्णेशन आफ भैरव सीवा कमाने जाता है इनके फॉलोवर्स जो है वो सूरा पीते थे सूरा मतलब की सराब उस समय कमान सकते हो मेट फीडर्स थे आविंग नर मंडा स्कॉलिंहेल हा लाट रखते थे से और ठीक प्रिचेटर्म के घंजिनेटर भागवट दर्म कान थे भुटन देन सबुट थेिष्न बिष्नी डाइनेश्टी क्रिस्टे टेश अर भागवत धर्म के ओरिजिनेटर और भागवत रिलीजन और वर्शिप अफ बासुदेवा इस मेंसेंड वाई पानिनी पानिनी वहीं है जिन्होंने अस्ट ध्याई लिखा था फर्स्ट अविलेबल स्टोन मोनुमेंट रिलेटेट तो भागवत रिलीजन वाज विदीशा बे बेशनगर को वाले गरूड़ा पिलर को बनवाया था वसुदेव को देव देव दिवास भी बोला जाता है फॉस्ट डिपिक्शन ऑफ भागवत धर्म अंदा अंदा पिलर इसमें गरूड़ा पिलर में दिखाया गया है फिर आता है पंचवीर पंचवीर एक तरफ मूरा म अथुरा और दुसरे कफे स्टोन इंक्रिप्शन पंचवीर जो है यह संकर्शन वाशुदेवा प्रद्यूमा संब और अनिरुधा सब मिला के पंचवीर ऐसा माना जाता है गुप्त किंग जो था गुप्त किंग जो हुआ करते थे वह बैस्नों सेक्ट के फॉलोर्स थे ग गुप्त रूलर्स का गुप्त रूलर्स का प्रतिक माना जाता है पिर आएगा चतुर व्यूध। चतुर्वियू चतुर्वियू जो है चतुर्वियू क्या है इसमें चालों का नाम आएगा संकर्षन इनको बलराम भी बुला जाता है वसुदेव बॉर्ण और बॉर्ण ऑफ असत्वहिनी फिर आएगा प्रद्यूमा ये सन अफ प्रिष्णा एंडरुकमनी थे तो इन सब को मिलाके चतुर्वियू मना जाता है अब हम जानेंगे 6th century BC से लेकर जो पॉलिटिकल कंडिशन था उसके बारे में इसके 6th century BC के पॉलिटिकल जो कंडिशन था उसका सूर्स क्या है उसको जानने के सूर्स है हमारे पास बुद्धिस टेक्स अंगुत्तर निकाय और जैन ग्रंथ भगवति सुत्र पानिनी का अस्ट ध्याई और महा परिनिवान सुत्र ये जो है चारो सुत्र हमारे सोर्स हो जाएंगे इंपॉर्टेंट फैक्ट क्या है लाजेस्ट और पारफुल डिपब्लिक अब गुद्धा पीरियट क्या था वैसाली था बज्जीयों का था ये एकॉर्डिंग टू पुरानाज दीनिश्टी टू रूल मगद वाज ये था ब्रिहदर्थ दाइनिश्टी पुरानों के इस पहली जो डाइनिश्टी थी जिसने रूल किया था मगद वो था ब्रिहदर्थ डाइनिश्टी एकॉर्डिंग टू बुद्धिस टेक्स्ट फर्स्ट मैजेस्टिक रूलर ऑफ मगद था बिम्बिसार जिसनों जिसने कहीं न कहीं मगद को काफी उचाईयों तक पहुंचाय ईसका पुत्र था अजात सत्रुड और ये दोनों जो थे यह यह दोनों विलोंग करते थे हर्य गर्यक डाइनिस्टी इससे बीम्बिसार ही फांडर था हर्यक डाइनिस्टी का 155 जिसको हुए तै capital of coastal kingdom कहा था इंडरमायन ये था अयोध्या में था out city layout of ancient श्रावस्ति जो था वो present shaped में था present शेप्ट में था अब महाजनपद with two capital से जानेंगे coastal जो था एक महाजनपद था 16 महाजनपदा हुआ करते थे उसमें coastal इसका नौर्धन पार्ट का राजधानी था तो यह वैसे महाजनपद हम डिसकस कर रहे हैं जिनकी दो-दो राजधानिया करते थी मल जो राजधानी थी इसके दो राजधानिया थी एक तो पावा और दूसरा कुसी नगर प्रण राजधान स्वत्ति एकशी नगर यसी नगर यूपीम पढ़ता है खिर पांचाओ क्शाण जू डैनस्टी थी इसका एक राजधानी था अचीन चट्रा ये इस चत्रा अही我們的 महिसमति च्राइब स्पूइब's स्टीज माही माही मा मती साॱधन की ति 1 के बात करें सिख़्को की तूभ और स्टरी ऐभ कॉईनज को नुमिस्मेटिक कहते हैं मैंटिक कहते हैं स्टरी अफ काइब कॉईनज को ओल्ड इस्त का कॉईनज फिट थे AMB were found founded in they are found in from the sixth century BC to the middle of the Moria period और यह पंच मार्कट कोयिंज थे यह फिर हैमर कोईश बोल सकते हैमर मतलब हैमर करके बनाए घ्यापिश्च मार्क करे सकते संबंच का भी निशान दिखता है इस प्रमें ली मेड अफ सिल्वर और स्टांप मार्क कि तरह इसमें एक पेस्ट किया था स्टांप Professor पांच मार्क क भी कहा जा सकता है आगे बढ़ेंगे इसके बाद आएगा मगद एंपायर से रिलेटेड कुछ फैक्ट देखेंगे तो हर्यंक मगद एंपायर में सबसे इंपोर्टेंट डाइनस्टी थी हरन्यक हर्यक डाइनस्टी जिसका फाउंडर था विम्बिसार यह एक्चुल फाउंडर था इसका हर्यक डाइनस्टी का और इंट्रोड की बात करें तो बिम्बिसार को स्रेनी जैन लिट्रेचर के हिसाब से स्रेनिक कहा गया है और अजात सत्रू को कुनिक कहा गया है तो विंबिसार को कहा गया है स्रेनिक और महा वन्स के हिसाब से King of Magad ये 15 साल के उम्र में ही Magad की गद्धी पे बैढ़ गया था विम्डिसार की बात करे था और साधियां इसने की थी इसने अपना Matrimonial Alliance से कूट निती के तहट इसने अपना Kingdom को Expand किया था He married to the Chetak की पुत्री चेलनना, Daughter of Chetak जो कि लिछवी रूलर हुआ करता था उसकी पुत्री चेलनना से साधि किया था इसका दूसरा साधि जो था ये साधि था Kosal Naris Prasenjit की Sister का नाम था महा Kosal उससे साधि किया था दूसरा साधि इसने और इसने पंजाब में भी साधि किया था पंजाब की मद्र पंजाब में हुआ करता था उसकी प्रिंसेश खेमा से इसने साधि किया था तो मैट्रिमोनियल एलाइंस बना के अपनी दूर दस्टिता को इसने पेश किया था इसने अपनी कूठ निती दिखाए थी वार जो है इसने हराय था चेह ब्रह्मदत को जो कि अंग का सासत था और भान को मिला लिया था ठीक में कि अचात्स इसका पूद्र था और इसका दूसरा जो नाम है कुनिकक कathan जाता जाताए आज्ट्रыеट्र जो हिसकी ॉकर जॉटी टी वजी टबजीरा साधी किया था और इसके समय सकते हैं 480 BC में फ़र्स्ट बुद्थिस्ट काउंसिल और्ग्माइजक किया गया था इसका पुतर था अजात शतर का पूत्र था उधाइन ने पार्टली पूत्र हैं पार्टली पूत्रु का ऑपूत्रAh फूप यह करा धра यह शिया श्यूत मेन्ठ बनवाया था लेकिन अगर establishment की बात की जाए इस पाटली पुत्रा की तो उदाइन ही था जिसने इसको establish किया था और मगद की राजधानी भी बनाया था पाटली पुत्रा को transfer कर दिया था पहले राजधानी हुआ करती थी उसको transfer करके यह लेकिले क्या था पाटली पुत्रा इसलिए उदाइन काफी फेमस हो जाता है पाटली पुत्रा से रिलेटेड मगद डाइनेस्टी का पतन हुआ तो सिसुनाग डाइनेस्टी का लिच्वी किंग लिच्वी किंग जो की एक प्रोस्टीचूट वाइफ थी उसी से यह जन्म हुआ था सिसुनाग का और पुरानों के हिसाब से यह इसका माना जाता है कि छत्रीय होरीजिन का था इसकी विक्ट्री मेन जो था वह अवंती को जीता था और कई सालों से आते मगत के अवंती के साथ संगर्ज को इसने फाइनला कल्मिनेशन दिया था खतम किया था और इसका जो एक्सपैंशन था इससाम रही मह्ध इंपायर का सट्मक्ल से और इसले को इसे कॉट्ड केहें टील फार्श घिरीवर्ज किया た वह राजगरी कहीं दूसरा नाम था लेकिन इसने क्या किया वैसाली को अपना दूसरा कैपिटल बनाया था काला सोक इसका पूत्र था और इसके पुरानों के हिसाब से इसका काक वर्न वर्न जो है इसको कहा जाता है पुरानों के हिसाब से और इसने कैपिटल सिट किया था पाटले पूत्रा में वैसाली से अठा सी में इसको किया गया था नंद डाइनिस्ति के बदाया था से सुनाग के बाए और इसका फाउंडर था महा पदम नंद इसका और जैसे कि डिस्ट्रायड ओफ और चत्रिया यानि सर्व चत्रम तक इसको कहा जाता है इसको एक एक चत्र भी बोला जाता है एक रट भी इसको टाइटल दिया गया था एक चत्र मतलब की स्टैबलिश्मेंट ऑफ दो गवर्नेंस एक रट टाइटल भी दिया जाता है इसको कलिंग विजय इसने किया था और यह जो कलिंग विजय का सूर्स हमें मिलता है खारवेला का जो है खारवेला जो कि उस समय कलिंग का सासक था उसका एक अभिलेख है हाथी गुंफा भी लेख्या थिमिंपर इंक्रिप्शन कह सकते हैं वहाँ से पता चलता है कि आ अग्य है कि पता सब्संपर चलता है कि इसने अपने महापदम नंद ने उसको हराया था और इसका फ्रेंड ता पानी नी जिस ने अस्ट ध्याई की रचना की थिए अश्ध्याई की था एडवाइस जो कोई देता था ना इसको वह सुनता नहीं था अग्री मीज सनफ उग्रसेन था सोर्स ग्रीक राइटर के इसाब से अलेक्जेंडर इसके कंटेंप्रोरी था और अलेक्जेंडर को जब पता चला कि धनानंद बैठा है और काफी ताकत वह रहे तो अलेक्जे साहन ने किया था उसके मतलब बड़े नाम ने किया था नेम अफ टैफ और मौरी इसका था था भडसाल इसका झो था नेम ऑब दो चीफ आपाधमी था इस वाज मुडर्ड बाई चंद्रगुप्त मौरे ने इसको मार दिया था विद अफ आफ पॉप कोटिल ले कोटिल जो की अर्थ सास करदा रचाहिता माने जाते हैं उनकी हेल्प से इन्होंने चंद्रगुप्त मौरे ने इसके अर्ट्य कर देती किसकी धनानन की जैन जैन अमाद्य की सुने तो सकातल और स्थूल भत्र जो है वो जैन अमाद्य माने जाते हैं कुछ और इंपोर्टन फैक्ट देख लेते हैं न्यू इसक्रिप्ट बर्थ इन टेर्ट्री जोफ नॉर्थ वेस्टर इंडिया आज रिजल्ट अफ पर्सियन कॉंटेक्ट यह गवा तक इस स्क्रिप्ट को बोलते हैं खरेईस्टी स्क्र्प्ति इस फिजीशियं फर ऑंतर अंतर अंतर जिराश इस वाज टेरीश टेरास टेरीश समय समय। ममगादुनियन किन फिलिप 2 तो अलेखन्डर 3 या निकिस्सिचंडर था ममग दो किन फिलिप दो Creator ते Capital of Republic of Aswag था मशाग पूरू जो स्टेट वाज सेटल इन Middle of the जहलम एंचेनाब और पूरू से पूरू जो स्टेट है उसका सासक था पूरस पूरस की लड़ाई हुई थी सिकंदर से एक गाना है ना सिकंदर ने पूरस से की थी लड़ाई जो की थी लड़ाई तुम मैं क्या करूँ तो पूरस की लड़ाई हुई थी एलेक्जेंडर से ओन दा बैंक आफ रिवर जहलम एलेक्जेंडर से रिलेटेट कुछ और फैक्ट की बात करें तो यह वाज कंटेपुरोरी अफ धनानन यह डिमोलिस्ट दा अकमेडियन अकमेडियन एमपायर एलेक्जेंडर नहीं इसको डिमोलिस्ट किया था और यह इस्टैबलिस्ट एलेक्जेंडरी बुशी फेलस सिटी और इसका दिहांत जो है 3333 बेसी में घोडे से गिरके इसका दिहांत हो गया था फिर आप हम देखेंगे चंद्रगुप्त मौरे के बारे में आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं मौरेन डानेस्टी की मौरेन डानेस्टी में सबसे पहले आप जाने हैं कि मौरे डानेस्टी के फाउंडर थे चंद्रगुप्त मौरे चंद्रगुप्ठ मौरे से रइलेड़ेड कुछ इंडियन सोर्स में हमें इंफॉर्मिशन मिलता है और कुछ फॉरें सोर्स में मिलता है, तो इंडियन सोर्स के साथ ईए य। मेंライ वे इंटिक करें सब्सक्राइद होरा की ब्रिशला और कूलहीन यह ऐसा माना जाता है ऐस पर मुद्रा राक्षस जो की लिखी गई है विसाखदत के द्वारा विसाखदत के द्वारा लिखी गई मुद्रा राक्षस के साथ से यह सब ऐसा माना जाता है and he was related to royalty as per Buddhist text महा बोधी once के साथ से he was related to royalty सूद्र लिनियस का माना जाता है एस पर दर ब्रिहतक थमंजर जरी एंड कथा सरी सरित सागर के हिसाब से सूद्र मारना जा गया है इनको एसा माना जाता है परिशिस्ट परवन बाई हेम चंद्र के द्वारा लिखे गई है यह ऐसा माना जाता है फॉरें सूर्स की बात करें तो विल्यम जॉन्स ने कहा है विल्यम जॉन्स के हिसाब से इस नेम वाज सैंड्रो कोटस सैंड्रो कोटस एन एरियन अप्लुटार्क के हिसाब से एंड्रो कोटस और जस्टीन के हिसाब से जस्टीन गेव एकाउंट अफ दा सैंड्रो कोटस एन अलेकजेंडर मीटिंग जस्टीन ने इनके जस्टीन ने अपने एकाउंट में कहा है कि सैंट्रो कोटस याने कि चंद्रुकृत मौरे और एलेक्जेंडर मिले थे एक्सटेंट आफ एंपायर की बात करें तो चंद्रुकृत मौरे के समय मगद एंपायर जो था वो इसका एंपायर मौरेन एंपायर यह अप्टू हिमालिया था नौर्थ में साउथ में तिल मैसूर तक था वेस्ट में तिल हिंदू कुष तक था और इस्ट में बेयब बंगाल तक था मतलब आलमुस्ट पूरा इंडिया कवर किया हुआ था एक्सपेंशन आफ एंपायर की बात करें तो इट वाज बिगर दन दे बिटिस इंडिया पर था उससे भी बड़ा था यह एंपायर यानि काफी बड़ा एंपायर बना दिया था चंद्रगुप्त मौरे के बाद के हिसाब से इसको अमित्रो चेट्स माना जाता है अमित्रो चेट्स या फिर अमित्र घात जिसको कहते हैं सिंग सेन भी माना गया है सिंग सेन जैन टेक्स्ट के हिसाब से बिंदु सार को और बिंदु सार ने अपने पुत्र असोग को भेजा था तो सप्रेस दा रिबेलिय टेक्स्ट से, according to grandi strabo, Syria king, Syria के हिसाब से, Syria का जो king था, Antiochus, उसने अपना ambassador, जिसका नाम था, Demachus, Demachus को भिजा था, बिंदु सार के कोट में, और ये आया था, arrival of Egyptian king, Ptolemy, Ptolemy duty ए, ambassador भिजा था अपना, डाइनीसियस भेजा था यह हमें पता चलता है एस पर क्लीनी के हिसाब से त्री डिमांड इसने बोला था सीरिया के राजा को एंटियोकस को विंदु सायर ने तीन डिमांड के लिए बोला था तीन डिमांड मांगा था एक तो स्वीट अलकोहल दूसरा ड्राइड फिग और तीसरा बोला था कि एक सूफी भेज देना यह तीन डिमांड में से दो तो पूरा हो गया था स्वीट अलकोहल और ड्राइड फिग वाला बट फिलोसोफर नहीं भेजा अंटियोकस ने और इसका रीजन दिया कि वो अपने फिलोसोफर को कहीं नहीं भेजते हैं अलाउड नहीं है उनके सासन में फैक्ट से बाउट इंपेरर असोका की बात करें सो एकॉर्डिंग टू बुद्धिस्ट इविदेंस असोका वाज प्रोविंचियल गवर्नर असोका अपनी गर्दी पे बैठने स्पहले यह अवंती जो प्रोविंच था उसका सासक था अवंती की राजानी थी उज्जयन असोका नहीं प्रुपाउंड किया था धम्मा की नीती को और असोका गर्दी पे बैठा कब 233 में किंग बैठा और अपना कोरोनेशन कोरोनेशन जो है वो करवाया था इसने 279 269 बीसी में इसका मतलब यह चार साल तक काफी स्ट्रगल किया गद्दी को पाने के लिए असाम बोला जाता है कि अपने 99 भायों को मार दिया था सोका ने असाम माना जाता है बड़ कितनी सचाई है इसमें अचली उतना क्लारिटी नहीं है जैनिजम के हिसाब से यह सही है और बुद्दिजम के हिसाब से गलत है ऐसा तो फिर कुछ क्लियर नहीं है नेम अफ आसोका इन पुराणा पुराणा में असोका का नाम है अशोक वर्धन और इसके समय में थर्ड काउंसिल अव बुद्दिजम ओर्गनाईज हुआ था अंशोक के समय ही असोका इनिसेशन इन्टू बुद्दिजम भई निगरूध इसमिंसंड इन दीप वन्सा महा वन्सा में ये के लिजिब वन्सा मैं ये मेंशन किया गया दीप वन्स और महा वन्स झो है सिरलंका के टेक्स था सिरलंका उस समें सिलन कहा जाता था असुऱ आसू सैन बद्धिजब उप गुप्ता इस मेंनast in दिव्यवदन के हिसाफ से असुका का जो बुद्धिजम में कन्वर्जन या इनिसियेशन है वो किस ने करवाया था? वो करवाया था उपगुप्ट ने करवाया था असुका और असुक और दसरत जो थे ये दोनों फॉलोवर थे बुद्धिजम के असुक और दसरत दोनों जो थे ये दोनों ही फॉलोवर थे बुद्धिजम के तो आगे बढ़ लेते हैं इंपेरर असुका से रिलेट कुछ और कहानिया देखते हैं असुका ने कई सारे एडिक्ट अपने एडिक्ट दिये थे वो एडिक्ट जो है असुका ने अपना एडिक्ट अपना फर्मान अपना एडिक्ट जो है वेजाता इसमें क्या बाते हुई है इस भाबरु वाले में ऐसी बाते की गई है कि असुका जो है उसको फेथ था बुद्धा में धमा में और संग में बुद्ध धम और संग जो था ये त्री रत्न था ये त्री रत्न था किसका ये त्री रत्न था बुद्धिजम का तो इसमें यह बताया गया भावरू बेरत वाले रॉक एडिक्ट में कि इसको यह त्री रत्न यानि कि बुद्ध, धम और संग में इसको विश्वास था इसके आगे है कि असुक का कॉल हिंसेल किंग इन किंग अफ मंगदा यह में पता चलता है असुक के रॉक एडिक्ट भावरू वाले से इंक्रिप्शन की बात करें तो इंक्रिप्शन में टूटल चॉद्ध इंक्रिप्शन क्या है एसेट फोटीन डिफेंट आर्टिकल जो है अप्टेन किये गहें हैं आट प्लेसेश मोस्टलीन प्रकेट लेंगवेज और ब्रामी स्किप्ट में इसके मिला है के वार्थ है 261 BC में हुआ यानि कि इसके जो इसका कोरोनेशन है असोका का जो की 269 BC था तो उसमें आठ साल बाद आठ साल बाद ये कलिंग वार हुआ था 261 BC में फर्स्ट बिक इवंट है या सोका के रहन का इसमें जीता तो थोंका लेकिन आसो का हिट्डर परवर्तन हो गया विज इसमें लाखो नोग मारे गये यह दीढके निमरी ठीए था उसके प्रोभीन्स केतने थे तो उसके प्रोभीन्स टोटल पाँच प्रोविंस की अलग अलग कैपिटल थी उतर पत जो था उसका रजधानी था तक्सिला अवंती पत जो था उसका रजधानी था उजयन कलिंग की रजधानी तोसली थी दक्षिन पत की रजधानी स्वन गिरी थी और प्राच्या या फिर इस्टन प्रोविंस की रजध परना पड़ेगा उसका Capital के साथ है अब हम देखेंगे फाइब ग्रेट किंग्स विद कॉर्डियल रिलेशन थर्टीन इंक्रिप्षन के का इस ऐसा ते रहा जो इक्रिफ्शन है असोका कर उसका हिसाब से पाच ग्रीग किंग है जिनका कौडियल दिरेशन था थारींध इंक्रिफ्शन की हिसाब से इसे पहला एलेक्जेंडर इसको अलीको अलीका सुद्धारों भी बोलते हैं और इपिरस इपिरस इसका नाम था दुसरा इपिरस का था यह अलग देंडर फिर आएगा आपका इजिप्ट का इजिप्ट का जो किंग था वो था तुर्माय टॉलमी दूती है फिलाडेस देलफस इसका नाम था वैसे सीरिया का था एंटी मगास इसका नाम था मकडूनिया और मकडूनिया का कहें तो एंटी कीनी एंटी कीनी और एंटी गोनस गोनाटस यह सब पांचों मिलके फाइब ग्रीक किंग्स थे जिनका कॉर्डियल रिलेसंस चलता था उस समय फिर हम बात करें अगर सोगोरा कोपर प्लेट की जो है सोगोरा जो है यह गोराख पूर से नक्दिक हुआ है और महा स्थान इन्करिप्शन बोग्रा बांगलादेस से इसमें हम मिलता ए इससाबज्स प्राकिरत लेंग्वेज में रिंटेन है और ब्रामिय प्रिप्ट में यह रीटेन है कोट को कूट को मगद्म मॉरेन पिरेड में अलग-अलग नाम से जाना जाता था जैसे सिभिल कोट को धर्म अश्थिया बूला जाता था और क्रिमिनल कोट को कंटक सोधन इसको बूला जाता था इंटेलिजेंस में संस्था जो था वह एक living in the same place था और संचार जो था यह जो इंटेलिजेंस कलेक्ट करते थे यह रोम करते थे यानि की हर जबा घूमते रहते थे मेगा इस्थनी इंपॉर्टेंट वेरी इंपॉर्टेंट मेगा इस्थनी से लुकस निकेटर का दूद था जो की चंद्रगुप्त मौरे के दरवार में रहता था इसने इसने मुझीपल एड्मिनिस्ट्रेशन के बारे में लिखा है इस्पेस्थरे पुत्रा का इसने बताया है कि एड्मिनिस्ट्रेशन जो था पुत्र सिटी का वो छे कमीटियों के दरव किया जाते था जिसमें 30 मेंबर थे यानि कि हर कमिटी में 5 मेंबर थे, टोटल 6 कमिटी या, 5 गुने 6, 30 मेंबर थे टोटल, 5 मेंबर थे इच कमिटी में, 3rd कमिटी जो थी, वो सेंसर्स कमिटी थी, 6th कमिटी जो थी, वो उसका काम था, जो useless 1 कि यहता है, शेल्स टेक्स के को कलेक्स करना, और कैपितल परिस्मेंट थेख्श करना स्वानस का परिया जा जाता है, capital punishment के तौर पे tax evasion बहुत बड़ा फ्राथ मना जाता था पार्टली पृत्रा में especially a name of the cities official ज़ता वो था अस्ट्यो नोमई इसका city officials का नाम होता था फिर अगर बात करें Indian society की तो Megasthenes के हिसाब से Indian society was divided into seven categories that is one number one is philosopher number two is farmer number three is animal keepers number four is artisan number five is warrior number six is inspector and number seven is minister इस साथ के टिग्री में Indian society को उसने बाटा था and there were lack of practice of slave tradition Megasthenes के हिसाब से modern period में slave tradition नहीं था and no person could marry outside his caste or have a different profession यह भी थोड़ा famous था उसने चानक क्या की बात करें अब जारेंगे चानक के के बारे में चानक के ऐसे महान बेक्ती थे जिनोंने जिनोंने मदद किया था किसका चंद्रुप्त मौरे का गद्धी पर बिठाने में मौरेन डाइनस्टी के मगत के गद्धी पर बिठाने में बहुत बड़ा हेल्थ था चानक के से एक बिखिक चनक जो थे उनका मिर्षिक चनक नेमिसंट संटटल कर दीनी चनक है तो तूटल थी नाम उस जना जाता है नेम इन पुराना में इनका नाम जो है द्वी जर सभा कहा गया है सुपेरियर ब्रामिन अर्थ सास्त्र जो है ये इसके रचाईता थे चानत क्या इसमें दिस्क्रिप्छन दीया गया है सप्ता ANG system of state ठीक है सफ्कांग सिस्टम क्या है देख लेखे सफ्कतांग मेगं तो किञ होगा दूसरा होगा अमात्य किसरा होगा सिटी यानiamo जनपद, चौथा होगा दुर्ग यानि की फोर्ट, पांचवा होगा फंड यानि की पोस्ट, छठा होगा पनिशमेंट यानि की दंड और सात्वा होगा फ्रेंड यानि की मित्र other related facts की बात करें तो अर्थ सास्त्र जो है अर्थ सास्त्र ने पर्मिशन दिया है for divorce to wife abandoned by her husband wife can leave her husband if he has some defect in his body or have been living in the foreign for long time foreigners were accepted as fallen चद्रियाज by Manu in Indian society पिर अगर बात करें हम सारनाथ पिलर की जो की related है किस से जो की related है सारनाथ पिलर ये असोका से तो ये construct किया था इंपेरर असोका ने top of this column is called lion capital क्योंकि lion का जो है ना उसमें मूर्ती है lion capital has been adopted as the national emblem of India lion figuring on top of pillar is symbol of power symbol of power ठीक है बेरी इंपोर्टन फैक्स जेम्स प्रिंसेप ने फर्स्ट स्कॉलर थे जुन्होंने डिसाइफर किया था असोकन encryption को 1837 में खरोष्टी स्क्रिप्ट इस रिटेन फ्रों राइट टू लेफ्ट ठीक है खरोष्टी स्क्रिप्ट जो है इसको राइट टू लेफ्ट में लिखा गया है और अनुराधापूर अनुराधापूर यानि की सिरलंका और सिरलंका का ही नाम था अनुराधापूर यह जो है एविडेन्स अब ट्राकिर्थ असोक ब्राम्ही असोका के ब्राम्ही स्क्रिप्ट का भी यहाँ पे जो है मिला है एविडेन्स और मस्की में असोका का नाम जो है मस्की वाला जो पिलर है मस्की वाला गुर्जरा नेतूर और उदगाउं इंक्रिप्शन में मस्की गुर्ज ने तूर उद्ध गोलन उद्ध गोलम इंक्रिप्शन में असूका का नाम जो है अधर अफ ऐंडिका मेगा स्थनिस जो था सेलुकस निकेटर का इंबास्टर था जिसने इंडिका लिखा और इंडिका बिसीकल यह कैसी बुख है जिसमें पटना के बारे में बहुत ब्रीहत ज Moran period and their names तो चाड़क्तिय का नाम जो है विस्नु गुप्त भी था असूका का नाम पियदासी था चंदर गुप्त का नाम था सेंडरो कोटस और बिंदु सार का अमित्र घात अमित्र घात यानि की slayer of enemy पोस्ट Moran period की बात करें तो एक्जाम दिस्टी से के परस्पेक्टिव से दिर इजे मार्किंग ओन दे क्वाइन सफ युद्हेयस युद्हेयस अफ काति के या प्रोपोगेशन अफ गोल्ड क्वाइन इन वेस्ट इंडिया वाज दन बाई आंसर होगा इंडो ग्रीक किंग्स प्राक्टिस अफ चायल मेरेज इसारब इन कुछाना पीरिए 1st century AD ग्लास कोई वे इसूड बाई स्ट्रैटो द्ति ए स्ट्रैटो दुति ए संकराशन संकराशन and वाशुदेवा आर इन वाशुदेवा इनक्राइब इनक्वाइन अगाथोकल्स अगा थोकल्स बामियान ऑफ अफगानिस्तान वाज फेमस पर बुद्धा स्टैच्यू तफर्स्ट इरानियन डूलर हुए नेक्स सम पाट आफ इंडिया वाज डेरियस वन डेरियस वन जिसका काल था 522 से लिकार चाश्च चीहासी बीसी का चलिया अब देखेंगा पोस्ट म और इन परियेट से रिटेट रूद्र दमन्स जूनागरी इंक्रिप्शन इससे सवाल बनता है आज भी बन रहा है पहले भी बनता था सो इनका जो इंक्रिप्शन एट वस फाउंड एट गिरनार माउंटन अब गुजरात संस्क्रिक्ट लैंगवेज में लिखा गया है ब् पांडया बन रूर्च आज जो एट एक आज लिखाल यह यह तो इनक्रिप्शन और जूह इसका मेंग्पर्पस है थो कीप एट रिकॉर्ड आप रिकॉर्च आप रिकॉर्टेटोर्च आप सुदर्साण लिख सेफ रूलर ऑफ कलिंगा की बात करे थो इसका फाउंडर था महा मेगवर वहान Kharvela was one of the greatest imperors according to the Hathi-Gumpha Abhinag He made Pandeja ruler to plow field using donkey living towards Jain religion Kharvela ruler Kharvela के Jain religion को follow करते थे गानधार स्टाइल क्या है Development during reign of Kanesuka जो गांधार स्टाइल था यह मूर्ती कला वगर से संबंदित था जिसमें गौतम गुद्धा की मूर्ती काफी ही डीटेल में बनाई गई है सो यह डेबलोप हुआ था कनिस्क के पिरियड में इट वाज ब्लेंडिंग ऑफ इंडियन और ग्रीक स्टाइल चीफ पैटरंस इसके थे गंधार स्टाइल के सक कुशाण सक और कुशाण इट यूजड ब्लूइस ग्रे एंड ग्रे सैंड स्टोन फॉर स्कल्प्चर्टर सुंग डाइनेस्टी का फाउंडर था पुसे मेत्य सुंग ब्राम्हिन औफ भार्दवाज गोत्र का था यह एकॉर लास्ट किंग था इसका देव गूति अयोध्य इनक्रिप्शन के साइब से पुस्चिमित्र जो था उसने दो असमेग करवाया था दो असमेग करवाया था अब हम देखें कजूल कडफिसस के बारे में उसने कजूल कडफिसस ने कॉपर कोईंस ऑनली इस्व किये थे गोल् धर्म धर्मा थिदास एंड धर्म धर्म हित इमो इन ग्रेव डॉन कोईन्स बीमा कड़ फीसर्स की बात करें तो यही इसूड गोल्ड और कॉपर कोईन्स बोथ सैव था यह सीवा को इसके कोईन्स पे सीवा तिर्शूर और नंदी का सेप जो है मिलता है कुशान डैनेस्टी का जो इंपॉर्टेंट है उसका चनिश्क बहुत फेमस रूलर ठाए कुशान डैनेस्टी का नागार जून परसवा चरक वगार उसके कोट में थे बुधा मारकिंग औं कोईन्स इसके कोईन्स पे पे मिला है रॉयल पेट्रोनेज दिया था इसने बसुमित्र को, राज कभी था इसका अस्वोगोस, राज कभी था अस्वोगोस, जिराएगा साथवाहन डाइनस्टी इसका एक्चुल कैपिटल था पैठान यानि की प्रतिस्थान पूरी, इनिसियल कैपिटल इसका था अमरावती, and satkarni one जो है first satwan king था जिसने hold किया था डायust कान ताइटल बॉत्मी पुत्र ऑस्तकरिन यह जो था इसने re-establish किया था fragmented चतुरवर्य that is Varna System को re-establish किया था यह protector था Varna System का title of अदवैत ब्रामिन इसको तो नासिक इंक्रिप्शन के साथ से टाइटल दिया गया है और प्रोटेक्टर था यह बेदाज का बेदाज का प्रोटेक्टर था अगैज़ कि अनिЗ अमूलोग को पोस्ट मौरें पीरिेट पहले दखेंगे थीへं रु़ुदर दमन का रुदर दमन का जूनागड का कि इनक्रिपशन ये जो जूनागड का इनक्रिपशन ध्रुदर दमनका ये घृनार जो मौंंटेन anest गुजरात में यह मिला है और यह संस्कृत लैंगोज में और ब्रामी स्क्रिप्ट प्रिप्ट में यह oldest अमंग संस्कृत इंक्रिप्शन इसको माना जाता है कई बार फूछ भी गया है which of the following encryption is oldest among the Sanskrit encryption तो एंसर होता है इसका यह मेन जो है रिकॉर्ड कंस्ट्रुक्शन रखने का ही है रूलर्स अफ कलिंगा की बात करें तो फाउंडर जो है महामेग वहन है फाउंडर रूलर अफ कलिंगा का महामेग वहन है खारवेला जो है वन अब दो ग्रेटेस्ट इंपेरर एकॉर्डिंग टूध हाथी गूंफा का जो अभी लेक है वह कहा गया कि कलिंगा का जो ग्रेटेस्ट इंपेरर है वह है खारवेला एंड फिल्ड यूजिंग डंकीज और ये जयन रिलिजन को थोड़ा से लीन था यह गंधार स्टाइल की वाद करें तो इट वस डेबलॉप्ट डूरिंग दूरिंग रेन अफ कनिस्क कनिस्क जो की कुशान जो वन्स था उसका ये एक राजा था प्रतापी राजा था एंड गंधार स्टाइल क्या है यह बिसिकल्व इंडियन और ग्रीक स्टाइल का मिशन है दोनों का कंभीपे इसके पैटरन थे वह सख थे कुशाना थे इसमें जो स्कुल्प्चर है उसमें ब्लूइस ग्रे और ग्रे स्ट्रोन का बहुत ज्यादा यूज हुआ है सुंग डाइनिस्टी की बात करें तो इसका फाउंडर था पुसे मित्र सुंग और ये थोड़ा सा ब्राम्हन को ज्यादा इसने बढ़ावा दिया था ब्राम्हनिजम को तो ये ब्राम्हिन औफ भारद्वाज गोत्र का था ये अगर्णिटो पानेनी के हिसाब से पानेनी जो की वही अस्ट थे आई के रचाईता थे पतंजली जो थे इसके पुरोहित थे पुरोहित पुसे मत्र थे और इस बंस का इस डाइनेस्टी का लास्ट किंग जो था वह देव भूती था और योद्ध्या इंक्रिप्शन चाह म में पता चलता है कि पुस्यमित्र जो है उसने दो असमेग यग कराया था तो असमेग यग कराया था अब हम बात करें अगर कजूल कड़ फिसस की तो ही इसुड ऑनली कॉपर कॉइंस और धर्मा ठी दास एंड धर्मा ठीट के इंग्रेवड ऑन कॉइंस वीमा कड़ फिसस कुषान डाइनिस्टी की बात करें तो इसका बहुत इंपॉर्टेट एक सासर था कनिश्क एंड इसको जो है इसने अपने कोट में नगार्जुन पार्षवा चरक वगेरा को इसने अपने कोट में रखा था और बुद्धा मार्किंग जो है इसके क्वाइन पे दिखा गया यह इसका रॉयल पैटनेर्ज जो दिया था इसने बसुमित्र को दिया था और राज कवीश का असुगोष था फिर बात करें सथवाहन डाइनिस्टी की सथवाहन डास्टी का एक्च्छूल जो कैपिटल था यह पैठान प्रति अस्थापूरी में था इनिशल कैपिटल इस पूत्र सतकर्णी जो था। रेश्टब्लिश्ट अीदिंग ए राधं इस फ्रेग्मेंटिंग। चतुर वर्योट उस्टम चार जो वर्ड है उस जैसे की प्राम्ह आलम ہیں स्वीन है और वैसे है और सुद्र है यह चतुर वर्ण ने जो था इसका वर्ण सिस्टम इसको री स्टेबलिश किया था इसने वह द प्रोटेक्टर अफ वर्ण सिस्टम और टाइटल जो था इसका अध्धि आद्वित्य ब्रामिन नासिक इंक्रिप्शन में मिलता है यह आप बात करें गुप्त डाइनस्टी का जो इंट्रोडक्शन है यह इंट्रोडक्शन हुआ था इंट्रोडक्शन की बात करें तो इसमें यह डाइनस्टी ने रूल किया था ओबराल 275 से लेकर 550 AD तक और इसका जो फाउंडर था इसका founder था Shri Gupd और इसने 275 AD में इसको found किया था बट फर्स्ट जो powerful founder था ruler था इसका गुप्ट डाइनेस्टी का वो चंद्रगुप्ट 1 था और इसने rule किया था 319 से लेकर 335 AD तक इसने महाराजा धीराज का title अपने खुद को लगाया था इसने और यह ओरिजिनेटर था गुप्ट एरा का गुप्ट एरा या फिर गुप्ट जो समवत है इसने चलाया था समुद्र गुप्ट one of the most important king of गुप्टा डाइनेस्टी he is also called as Indian Napoleon by Vincent Smith और इसकी एक प्रसस्ती है जिसको इसके कोट पोएट हरी सेन ने लिखा था और प्रयाग प्रसस्ती इसका नाम है और इसमें जो है बेसिकली जितने भी समुद्र गुप्ट के जो कॉन्क्वेस्ट थे जो उसका जो मिलिटरी कॉन्क्वेस्ट थे उसका मेंसन है इसमें इसमें टाइटल जो है इसको दिया गया है प्रक्रमा मांक ठीक है यह टाइटल दिया गया है Contemporary King की बात करें और कुछ related state की उस समय के जो Contemporary King थे जैसे कि धनन जय ये कुस्तलपूर का King था नील राज ये और मुक्ता का King था उग्र सेन पलक्का का था और विश्नु गुप जो था ये कांची का राजा था इसके हिसाब से Čजान की चंद्रुप दीत्य जिसका दूसरा नाम इसका इसका परक्रमा बिस्कों बोलते हैं और सब्सक्राइल के लात सब्सक्राइब की करें अबुप देव-गुप्त भी यह देवराज भी और देवशी मिहरावाली का जो इंक्रीप्शन और इस्टेबलिश्मेंट अफ बिस्नु धवज और बिस्नु पद माउंटेन ये इसमें मिलता है ये जो है महरौली इंक्रिप्शन अभी कुतुर्प मिनार का जो कॉंप्लेक्स है उसी के अंदर जो है आईरन पीलर के रूप में है अजब डिस्क्रिप्शन अभी किन्ग नेंग चंडरा की बात की जा रही है है और ये ऐसा माना जाता है कि छंडरा था यह वह ही चंद्रगुप्त थिजल्थ की बात की जा रही है इसके लास्ट संग किंगी ज था था अब वेस्टëं इंटिया रुदर इसको डिफीट किया था इसने चंद्रगुप दूतिये ने एंड इलिमिनेशन हुआ था उसमें सब पावर का वेस्टन इंडिया में इसी के समय इंडिया में आए था और इसी के दरवार में आए था फिर हम बात करेंगे कुछ नौरत्म जो चंद्रगुप दूतिये के कोट में थे तो इसमें से ग्रेट कोईट कालिदास हैं फिर फिजीशियन जो थे धनवंतरी थे एस्ट्रोनॉमर थे वराहमेर लेक्सिकोग थे अमर सिंग और आकिटेक्ट थे संकु एस्ट्रोलॉजर थे सपना का सपना का और ग्रामेरियन थे वारारुची और मुजीशियन थे वतल भद्दा और डिप्लोमेट थे घटकार पार घटकार पार कुमार गुप्त वन इसके बाद गद्धी पे बैठे और इनका टाइटल था महेंद्रा दित्ते महेंद्रा दित्ति इनका टाइटल था he was born to the Dhruva Devi wife of चंद्रगुप्त दुती है and most number of गुप्त पीरियट इंक्रिप्षन अफ his period इसी के period में maximum जो है इंक्रिप्षन पाए गया है और copper plate encryption receipt किया गया है धनदाई और दामोदरपूर और बैगराम से gold silver and copper points इसके समय के मिले हैं बिलसद जो encryption है जिनलोजी दिखाता है गुपत राजाओं का तिल कुमार गुपत वन तक बिलसद encryption तो यह भी कह पूछता है इसकंद गुपत उसके बाद गर्दी पे बैठा कुमार गुपत वन के बाद और इसका जो इसका टाइटल था और इसके समय का पिक्चर ता उसपे आगे के तरफ इसमें का तीर धनुष्ट के साथ पिक्चर था और बैक साइड में लक्षमी इन पदमासना और मतलब दाना बॵेटना जो आसन में यसे लक्षमी प्रिटा दिखाये गया पिक्चर स्री असकंद गुप्त इंग्रेव्ड उस पर लिखा हुआ है इंग्रेव मतलब खुदा हुआ है उसके फर्स्ट एटेक अफ फुन जो हुआ था सकंद गुप्त जीत गया था उसमें और इंग्रेविंग ऑफ गरून ध्वज गरून ध्वज और क्रमा दिर्थे अंसम कोईंस यानि कि यह टाइटल इसका हुआ करता था फिर आता है तोर माना तोरा माना लीडर अफ सेकेंड हुन इंवेशन ऑफ इंडिया इसके समय वह था तोर माना के समय एरन अभिलेक जो है इनके वड़ान वराह स्टैच्यू एंड धन्य विश्णू फ्यूडल लॉड अफ तो मराना मिहर कुल जो था तो मराना का सं था और सक्सेसर था तो तो मराना क्या था हून से संबदित था ठीक है एकोनॉमी की बात करें इस समय की गुप्त के पीरियट की तो तामर लिप्त चाइना लंका जावा समात्रा तक जाते थे बात करें भरूच की तो भरूच जो है एक मेजर पॉर्ट था वेस्टन इंडिया का और मेरी टाइम ट्रेड था वेस्टन कंटिस के साथ इस पूर्ट के साथ फिर आता है स्रेनीज स्रेणीज क्या थे और्गनाशन आपे ट्रेड के लिए ग्रूब बनाया था ना उसी को स्रेनी बोला जाथ था जूडिशल पावर ओवर इट्स मेंबर्स इस स्रेनी के हाथों में पावर था जूडिशल पावर था अपने मेंबर्स को रेगोलेट करने का and setting standards and prices इसका काम था and salaries भी set करता था ये अपने मेंबर का working रूल्स वगराभी सेट किया करता था स्रेनी इच स्रेनी है जिस ओन हेड अपना खुद का हेड बनाते थे एंड सेल्फ मेड रूल्स यह खुद का यह बनाते थे ठीक है फिर देखेंगे हम एरन अभिलेक जो है फर्स्ट और अर्चीवल एविडेंस अब सती प्रैक्टिस यह एरन अभिलेक से मिलता है यह पूछा जा रहा सवाल है कि किस अभिलेक से हमें पता चलता है पहला एविडेंस सती प्रैक्टिस का तो यह फर्स्ट आर्चीवल ए एरन वाला जहांसे सती प्रैक्टिस का साक्षी मिलता है यह record जो है 510 AD का है mention of सेना पती सेना पती गुपराज वाइप कमिटिंग सती यही सेना पती गुपराज की वाइप के कमिटिंग सती का evidence पहला evidence हमें iron ability सेहीं मिलता है फिलम बात करें उध्रांक उध्रांग क्या था उस समय उध्रांग एक लैंड टेक्स था वह उनसीज्ट जो रट था लैंड रिवन्यू था सिख्थ जो रेट पता प्लेंट रेणल्ड रबिन्यू था फोडनर जो भी फोडनर थैंटनमा तो यह जो है राजा ले लेता था फिर आता है विदक बिदक भागम इरिगेशन टैक्स था एंसेंट इंडिया में फिर आता है कॉसेया एक सब्सिचूट था फोर सिल्क फिर आता है संस्क्रीक जो है वो लैंग्वेश था हाई क्लास का जो की गुप्ट पीरियट के हाई क्लास के लोग थे लेंग्वेश था वारंगल जो था एक फेमस जगह था फॉर आईरन टूल्स के लिए और मिच कटिकम जो था यह इसको लिखा था सुद्रक ने मिच कटिकम को चेस प्लेइंग काफी उसमें फेमस था गेम ओरिजिनेटिंग डूरिंग गुप्ट पीरियट चेस जो है आज की डिट में भी जो खेलते हो यह गुप्ट पीरियट में ही ओरिजिनेट हुआ था ठीक है फिर बात करेंगे हम परवार सेन वन का तो इसका पीरियट था दो सब चेस से 335 एड़ी वकाटक डाइनेस्टी का था यह बंदा टाइटल अफ इंपेरर जो है यह रखता था और फूर असमेग यग इसने कराया था फिर आएंगे न्याय दर्शन न्याय दर्शन का ओरिजि यही था लिटरल मीनिंग इसका था न्याय मतलब लॉजिक डिसेजन एक्जिस्टेंस अफ शिक्स्टीन सब्स्टांसेस इलिमेंट्स इसमें मिलते हैं फिर आएगा साख्य दर्शन साख्य दर्शन जो था यह इसका एक्सपोनेंट थे महर्शी कपिल साख्य दर्शन के एक् विलोसेपी वेधान्त फिलोसेपी जो था यह तो कल्मिनेशन अफ इंडिन आइडियोजी था इसके उपनिसत्स ब्रह्मशुत्रा और भगवत की इसके तीन सुरोध थे तीन बेसेस थे ठीक है कुछ फिलोसिफी ऊशके एक्समोनेंट के बात करेंगे तो योग फिलो스ी पतंजली में दिया था बैसेसिक्षक कनाड ने दिया था मिमान Zh जैमीनी ने दिया था वधरयान ने दिया था अिवैत वाद संक्राचारी ने दिया बिशनु अद्वयत यह दिया था रामानुज चार्या ने और द्वयत वाद यह दिया था माधव चार्या ने और न्याए नब न्याए यह गंगेश उपाध्या ने दिया था फर्स्ट मेंशन अफ गुर्जर कास्त यह आई होल इंक्रिप्शन में मिलता है फाउंडर अफ गुर्जर पतिहार डाइनेस्टी नागभट वन था ठीक है नागभट वन था फाउंडर अफ गुर्जर डाइनेस्टी गुर्जर पतिहार डाइनेस्टी फाउंडर अफ राश् से कनोज shift किया था इसने बात करें आई होल इंक्रिप्शन की वहल इंक्रिप्शन जो है इट वज डिस्क्रिप्शन ऑफ वार बिट्विन पुलकेशीं दूतिय और हर्शा जिसमें ऐसा माना जाता है कि पुलकेशीं दूतिय ने हर्शा को हरा दिया था दो वार वस फॉट चैनिस ट्रैबलर था मोस्ट इंपोर्टेंट इवेंट यही था कि हर्शा टाइम में इसका अराइबल हुआ था वेंशांग का इंडिया में और उसी के दरवार में आया था और काफी क्लोज भी था यह हर्शवर्धन का अराइबल फ्रम चांग दे कैपिटल आफ टांग र आता है इसने टूर किया था यूनिवर्सिटी अफ नलंदा को 677 एडी में करें पुछा रहता है ही में मेंसेंट मधूरा फेमस फॉर कॉटन कॉटन कॉट्स यह हैं और यह अलसो मेंसर्ट बाला नसीफ विचिस फेमस फॉर दा सिल्क क्लोट्स आज भी फेमस हैं सिल्क के ल गूर्जर पतिहार जो कि last ली यही जीता दोनों को सहरके दूसरे तरफ पाल था तीसरे तरफ राश्गुडा था यह तीनों मिला कर ट्राइपर तुट्राखन में था वेस्ट में था द्वारका गुजरात में इस्ट में पूरी में था उडिशा में और साउथ में श्रिंगेरी करनाटक में था ठीक है ते इवेंट, विच वज ओर्गनाइजर अवरी, दूरिंहरा ताइंप प्रियाग संगम मेरिया वा रिवह महामोक्ष काॉंसिल, व्लागोरे श्रिंगेर का रिवाप्ष्व और साउथ में हर्षव वरदन प्रियाग में, प्रियाग नकिए अलहबाद में, संगम इरिया वे और्गनाईज करा था था तो फॉरेंड ट्रैबलर प्रजेंट एट दे शिक्ष्ट महा मुक्ष कांसिल वाज हुएन सांग नेम गिवन तू इंडिया वाइ एंसेंट चाइनीज राइटर दाट इस इन तू या फिर थ्यान तू नलंदा उनिवर्सिटी वाज डिस्ट्वाइ जाओ की ठीक है तो टैम्पल्स आफ घचुराहु जो है यह सिचुएटेट है च्छतरपूर डिस्तिक मद्य पर्देश में इसको बनाया था चंदेल रूलर्स ने बिट्यून नाइनवर्ड फिप्टी टू-1050 एडी में चंदेल रूलर्स ने इसको बनाया था जो की शिच इस जीज्ट में उनिस्पो के बेदा और अदर टेंपल से यहां पे बात करें तो चाज़राओ नाजे के बाद करें तांदर्य माहादेव टेंपल यही about Basketment माला जाता है मॉइन लुक Сп 항्छराहव टेंपल प्रेट टाइम इस खजराह टेंपल में में इंशन किया गया है अब दो कंस्ट्रॉक्शन अफ 85 टेंपल रिलेटेट टू पैसनवीजम सीव सकती जैन रिलीजन ठीक है पर अगर बात करें पासनाट टेंपल का एक जैन टेंपल है यही पर है खजराह में और मंता गेश्वर ट बुद्धिस्ट डिलीजन से लेटेट यह सब केव टेंपल सीए स्टैच्व ओफ त्रीमूर्ती सीवा यही पर पाय जाता है और टेंपल कंस्ट्रॉक्शन जो था यह राष्टकुटो का था राष्टकुटो का था फिर बात करें लोरा की लोरा का जो लोकेशन है यह और अ इसे केव है इट इसे फिलीएटिड विट मतलब संबंदित है बुद्धियम से 1329 तक वाला जो केव है इट इसे फिलेटिड विद दर ईंदुईजम एंड 30 से 34 तक जो यह जैनिजम से तो तीनों का संबंद है आप देख सकते बुद्धिजम हिंदुजम एंड जैनिजम त इसने इसको construct कराया था कई वर पूछा भी जाता है पिर आएका संटेंपल कुनारक वाला इसको ब्यूट किया था नरसिम देव रमन ने डेव वर्मन ने सुरी नरसिम देव वर्मन वन चोदा चोदा गंग चोदा गंग ने इसको construct कराया था साथ इंडिपेंडेंट स्टैच्यू है इसमें जो कि ऐसा दिखाया गया है जो खींच रहे है रत को जेनरली यह सं कहीं जो है सं जो है होर्स पे ही राइट करते थे ऐसा सिंबोलिजम में देखा गया है कंस्ट्रक्शन पीरियड इसका 13th century AD का है 13th century AD का ही है और टेमपल का जो बेस है वो हुज प्लाटफर्म पर बनाया गया है स्टोन स्कुल्प्टेट वील्स ऑल एराउंड इसके बनाया गया है फिर बात करें लिंगराज टेमपल का तो यह उडिशा में है लोकेटेट इन भ पर इसका प्कॉरवकाकश्य सब्सक्र divert pac-clare बतक्र प्राइब ठेमपल का तो यह अचंग के वील्लं ने सबसे और विल्ल FX है और सब्सक्राइब यह सोधर्पूर अंगकोर में है लोकेटेड इन कंपूर्चिया देट इस कंबोडिया कंपूर्चिया जो पुराना नाम था कंबोडिया का इत वास ब्यूल्ट इन 12th यह स्टाइल की तो दो तरीके का तीन तरीके का आपको भी देखने को मिलेगा इस नगर कला द्रविडियन कला एं वे सारा आखिटेक्ट्चर सो नगर स्टाइल नगर स्टाइल इस प्रिवेलेंट थू आउट नौर्धन इंडिया इग्जांपल ए टेंपल सफूरिशा टेंपल फिलोरा इस देग्जांपल अवे सारा इस बीसिकली नथीं बड़ देखर द्रविडी और नगर स्टाइल और सेकेंड नेम ऑफ चालुक्या स्टाइल इसको वोलते हैं चालुक्या स्टाइल भी बुलते हैं पिर नबात करें सोंगिरी का तो इस लोकेटेट नियर तो इसका नंबर अगर 26 और 87 जोड़ दिया जाए तो 103 नंबर है तिया सततर जैन टेंपल हील पे है और चब्श विलेज में ठीक है सोना गिरी में फिर बात करें अधर फैक्ट्स की तो 57 जो टेंपल है वो में टेंपल है सिच्वेटेट अन दे हिल एंड इस रिलेटेट टू तिर्थंकर चंद्रप्रभु से रिलेटेट है चंद्रप्रभु तो दिल्वारा जैन टेंपल जो है इसका लोकेशन है माउंट अबू में इसको बनाया किसने था फ्यूडल लॉड अफ भीम देवववन भीमल साह ने इसको बनाया था फिर बात करें पलिताना जैन टेंपल की तो इट वाज इस लोकेटेट इन सत्रू जय हिल इस इन भाव जैन भीम्रोड़ भीम रून पली पुरम्ड बी ऑन भीम्रोड बीन लॉड़ इस लोर स्ट गोडिए इस इन तञ्ज्वर इस बीूड वीड्र एवरस वी रू पक्ष़ा इस इन हम्पी तो इस अभीर ओन लॉड लूड लूड इस ओने पंचह थां पंचह दू पंचह ठार other gods with a god has been built तो temple construction style है पंचियतम जिसमें एक god के surrounding में statue चार और gods के बनाए गए है South India का जो empire है चोला, चालुक्या, पला और संगम मेरा इसको थोड़ा से discuss करते हैं सबसे पहले तीन संगम हुए हैं South India में First संगम हुआ था मदुराई में प्रेसिड़न थे हैं, अगस्तिया, रिषी Second संगम हुआ था कपडपूरम में कपपदपूरम या है कपडपूरम बोलते हैं अलाइवाई में और इसके प्रेसिड़न अगस्तिया थे और तोलका प्यर भी इसके प्रेसिड़न थे थर्ड संगम जो हुआ था ये मधरई में हुआ था और इसके प्रेशिडेंट थे नकरर इसके प्रेशिडेंट थे तोलका पियम क्या है इट इस रिलेटे टो सेकेंड संगम and oldest text available of Tamil literature is तोलका पियम Tamil literature या फिर संगम पिरियट का oldest text अगर माना जाए तो ये है तोलका पियम इसके राइटर कौन है इसके राइटर है तोलका पियर वन अब दे टुवेल्व क्वालिफाइड डिसाइपल्स अफ सेज अगस्तिया ये तोलका पियर थे और ये एक बुक है जो की grammar पे बेस्ट है फि या अधिकम दे देर 스रेगें फ्रस्ट देरे शोल कीं टिकाल ग्रांट्सथ सभान और कुछ नहीं है छोल किंगे कान्ड के अलग्रिफ दिखाै गया है इनके पती जो है मार दिया जाता है इसमें कनागी का ग्रीफ दिखाया गया है इनके पती जो है को मार दिया जाता है तो यह काफी दम बॉखला जाती है पूरा सीटी को डिस्ट्रॉइ कर देती है कावेरी पत्नम को यह ऐसा कहानी इसमें लीद दिया गया है आप एंसी आटी पड़ोगे तो परद चलेगा फिर आएगा स्टैची अफ नट्राज सीवा इट फाउंड इन लाज नंबर और फीचर पोस्चर में दिखाया गया है और चोला की बात करें तो इसके इंपोर्टेंट एक रूलर ने राज राजवन ही कंकर्ड नौर्दन स्रिलंका एंड एस्सिमिलेटेड डाट इंटू दा इंटू दा इंटू इस किंग्डम ही अलसो कंकर्ड डिस्ट्राइड अनुरा किंग ऐसा किंग था जो कि इसके समय में चोल पावर जो है क्लाइमेक्स पर पहुंचा इसने बेफ बंगाल को चोला लेक बना दिया था बेफ बंगाल टूंड इंटू चोला लेक ही अलसो कंकर्ड द एंटायर सिन्हाला इलेंड इस लंका एंड इस इन्वेशन आफ गंगाई कोंड चोला एंड गंगाई कोंड चोल पूरम जो है इसकी नई कैपिटल बनाई थी इसने चोल किंग्डम की और कंस्ट्रक्शन अप चोल गंगम पॉंड भी इसी ने कराया था फिर आएगा कुलो तूंग वन कुलो तूंग वन जो था यह किंग था बीजय अफ स्रिलंका विकेम इंडिपेंडेंट इसके समय के और कुलो तूंग मैरेट इस डॉर्टर विट वीरा पेरुमल एचोला इंबेसी ग्रूप ऑफ 72 मर्चंट्स वाज सेंट चाइना टाइटल इन चोला राइटिंग जो है इसको सुंगम तारवित रिमूवर अफ टैक्स कहा जाता है ठीक है कंपिड़ा अठता प्रण Whats Fam यह हूँ यहतर राश्चॉत चोला के वीच में जिसमें राश्ट्र Κुटों के लेखा जायत तो बरियम कमीटी जो थी एक एक सब्सक्राव सुछ कमीटी टी टू टार्व गारें डिखती थी और सब्सक्रावरीयम एक एन्युटी ती एडंन 05 कमीटी दिन फिर देखे पल्लो रूलर्स की बात करें तो टाइटल जो है अवनी सिंग का टाइटल दिया गया था पल्लो रूलर्स शिंग विस्नु को एन अकॉर्डिंग टू कशा कुडी इंक्रिप्शन डी डिवेटेड किंग अफ चोला पांडिया स्रिलंका एंड कलमाड़ा तो टाइटल था महा मला का टाइटल नर्सिंग वर्मन को दिया गया था परमेश्वर वर्मन टाइटल दिया गय था लूकादिक्त एका मला ॉर राना या गुन भजन महनदर वर्मन wewn को इसकी आफर था मथ-विलास प्रहसण का है महनदर वर्मन Maar पूछा जाता है अरिक मेडू जो था एक पोड़के इसका एंसेव नाम था अरिक मेडू का अमफोरा जुग जो था एंडल अप बोड़ साइड्स था फिर कंबन की बात करें तो कंपोजिशन अप तमिल रमायन और राम अध्रम उर्यूर की बात करें तो सेंटर था ये कॉट पूर्फूर एमंग चालुक के रूलर था इसने रूल किया था 610 से 622 सेडी और इसने जो है उसको भी हराय था हर्स वर्धन को यह हमें प्राप सता है आई होल इंक्रिप्शन से जो कि इसका जो दरवारी कभी यानि कि कंपोजर था दरवारी कभी कोर्ट पोएट रभी कृ पूर्टी ने यह इंक्रिप्शन लिखा था जिसमें तारीक पूल बान दिया था इसने एपॉइंट्मेंट्मेंट आफ वूमेन अफुन इन आई पोजिशन इस बंस में था इस डाइनेस्टी का खास बात था और चंद्र दित्त क्वीन विजे भटारी का गॉट्टू कॉ वलनाडू में फिर कोट्टम जो वलनाडू जो था वो डिस्टिक्ट्स जानी कि नाडू में डिवाइड़ था और पूर जो था विलेज था जो की आखरी यूनिट था एड्मिनिस्ट्रेशन का पांड्या किंग्डम की बात करें तो लाइफ लाइन इनका वेंगी रूलर हारे दोटा सब्सक्राइबाइे लिएड़ रेंगी रिवर लोकेशन इस किंग्डम का था साउथ हप रिवर कावेरी इनका कैपिटल था मदूरा मदूरा या फिर मदूरा भी बोल सकते 26 एडी में इस किंग्डम ने भेजाता एक इमबेसी रोम के लिए थीक है एक इमबेस की बात कपड़े।ais कई मुद्रा रख्चास को लिखा था बिशाखदत ने अस्म म्यूров मुद्रा रख्चास को लिखा था बिसाखदत ने अस्न थेया के रचेतिया थे पानि और भ्रह कर17 129 ने लिखा था अरे भटिया आप ने लिखा cai प्रवात करें लिट्रेचर और कुछ और लिट्रेट की तो बराह मिहिड ने ब्रिज तकम पंच सिधान्ति का और ब्रिहत समेता का रचना किया था दांडिन ने और दांडिन ने कब्यागर्थ और दक्ष कुमार चरितर पिर बात करें असुघोस ने बुद्ध चरित का रचना था असुघोस सौंद्रा नंद का भी रचना किया था हर्स ने खुद हर्स राजा हर्स ने हर्स वर्धन ने प्रियदर्शी का रतनावली और नाग नंद का रचना किया था एंसेंट लिटरेचर और लिटरेटरेट के और बात काया तो मिदिल्द पनहों जो है वो इसका रचना किया था नाग सेम ने मालविक अगनी मित्र का रचना किया था कालिदास ने राज तरंगनी लिखा था कलहर ने गीत गोबिन जैदेव पंच तंट्र विष्णु सर्मा सिध्धांत सिरुमनी भासकराचारे ने मितक सरा विज्ञाने स्वर ने और मत विलास प्रहशा ने लिखाता महेंद्र बर्मन ने फिर एगेन लिट्रेचर लिट्रेटीएट है पतंजली ने लिखाता महाभास्य यस्क ने लिखाता निरुक्त कत्यायन लिखाता वर्तिक और वाद्शायन लिखाता कामशुत्र कालिदास ने बेगदुत भाव भूती ने लिखाता उत्रम चरित्रम भाव भूती ने लिख ने लिखाता, कुमार दास ने लिखाता, जन की हर नाम, सुद्रक ने लिखाता, मृच कटिकम, भरावी ने लिखाता, किर्थ अरजुनिया, भरावी ने लिखाता, बाणबट ने लिखाता, कादंबरी और मर्तुंग ने लिखाता, मेरु तुंग ने प्रबंध चिंता मनी, परबंद चींटा मनी। भास ने लिखा था स्वपनवास में डाता और हुआ सर्वेज़ार ने लिखा था है का तंतरा का तंतरा है और भार्सकराशारें लीला वटी ग्याष्ट में अर्ली अऔर अजल की बाद करें गोपाल और इसके दूसरे जो अच्छे रूलर थे वो थे धरमपाल बहुत बढ़ी है रूलर और आडेंट बुद्धिस्ट थे ये लोग ठीक है मैं अगर बात करो धरमपाल के तो ये भी थे और बाकी भी जो इसके साथ सकते वो भी बुद्धिजम को ही बिलॉंग करते थे परम सोगाता इनका जो है नाम मेंसंड है इंक्रिप्शन में ही स्टैब्लिस्ट बिहारा एट बिक्रम सिला सोमपूरी जो कि आसके डिट में भागलपूर में है पिर आता है देवपाल देवपाल एक बुद्धिश फॉलोवर था ये डिनोटेट फाइव विलिजेज इसका सबसे इंपॉर्डेंट इविडेंस सबसे इंपॉर्डेंट इवेंट यही है देवपाल के समय कि इसने पांच बिलेज डोनेट किया था फॉर कंस्ट्रक्शन अफ बुद्धिस्ट बिहारा एक नालंदा और रिक्वेस्ट अफ बाल पुत्र देव सेलेंदर वन सी रूलर जावा पे रिक्वेस्ट पे ऐसा किया गया था फिर हम बात करेंगे गढ़वाल डाइनेस्टी की इसका फांडर था चंद्र देव गोबिंद चंद्र गढ़वाल जो है इसके बारे में बात करते हैं इसको वाइफ तीरानी कुमारा देवी जो की बुद्धिस्ट फॉलोव हुआ करते थी और द्रम चक्र जो है कंस्ट्रक्शन ऑफ जीन बिहार सारनाथ में किया गया था मिनिस्टर था इसका लक्ष लक्षमी धर और जैचन था वो लास्ट रूलर था इस डाइनेस्टी का फिर आएगा आलहा उदल आलहा उदल दे बिलॉंग टू महोबा महोबा से बिलॉंग करते हैं एंड जेनरल ऑफ परम दी डेव चंदेल रूलर के जेनरल हुआ करते हैं डिफिटेड वाई पिथवी राज चोहान सोर्च जो है पिथवी राज रासो है और परमल रासो है इसका जैसिंग सिधराज की बात करें तो हिवाज चालुक के रूलर अफ गुजरात रिलिजिएसली टोलरेंट रूलर माना जाता है इसको ही डोनेटेड वन लाख बैलॉंप्स दैट इस करेंसी फॉर मॉस्क टोलरेंट था ये काफी मॉस्क के लिए भी इसने डोनेशन किया था गुर्जर प्रतिहा डैनेस्टी का जो फांडिंग रूलर है व इसने लगाया था फिर बात करें महिर भोज की तो इस ग्रेटेश डूलर अब डाइनेस्टी बैस नवईट था ये और टाइटल जो थे इसके वो था आदी वर्स और प्रभास आदी वर्स और प्रभास अब हम बात करेंगे सेन डाइनेस्टी की तो सेन डाइनेस्टी का फाउंडर था समंत सेन लक्षमन छे सेन जो है एक इंपॉर्टेंट रूलर था जिसने रूल किया था इस डाइनस्टी को अठाइस सालों के लिए लक्षमन समवत को भी शुरू किया था इसने बलाल सेन एगेन एक बहुत इंपॉर्टेंट सा सकता इसका टाइटल था निसंख संकर और राइटर अफ दन सागर एंड अदभूत सागर का राइटर था ये बलाल सेनी परमार डाइनस्टी आती है जिसका फाउंडर था सेयक और स्री हर्चा भी बोलते इसको बकपती मुंजा कंस्ट्रक्शन अफ मुंज सागर कॉंड इसी ने कराया था टाइटल इसका श्री वल्लभ और प्रिथिवी वल्लभ अमोग वर् शिंदू राज इसका अगला सासर था जिसका टाइटल था कुमार नरायनन और सहसांक भी इसका टाइटल था किंग भोज उसके बाद बैठा था जिसका जिसका इट वाज रूल बाई स्वर्ड ठीक है अग्ड कॉंपोजिशन इसका क्या है समरंग सुत्रधर रिलेटेड ट कंथा भरन सिल्धान्त संग्र इसका कुछ अधर कॉंपोजिशन था कंस्ट्रक्शन अब बैंक्यूट हॉल बनाया था भोज साला बनाया था इसने पित्राज तिर्दिय जो था पित्राज चौहान भी गोलते है रूलर अफ अजमेर था फर्स बैटल अब तराइन में यह ज अब्तेन किया गया है फ्रों मंदा सौर इसको अब्तेन किया प्रमंडा एकरंड तो ऑठक्रण कया गया है और पंटा वाय की यह श्री यानि के सिल्क यान वीवर्च ये इसने बताये गया с पिर आएगा विग्रह राज फोर्थ इसका रेन जो था डेली इसका रेन जो था 11-13 से 11-13 था दस साल का डेली विक्टरी इसका मोस्ट प्रॉमिनेंट विक्टरी था टाइटल सीसने परमभत्र का परमेश्वरा महराजा धिराज कभी बंधव बाई जयनक फर्स्ट एमंग नोट में देखें आप लिखा गया सोम्द क्रियेशन था ललित बिग्रह राज सोम देव के द्वारा लिखा गया था ललित बिग्रह राज फिर हम बात करेंगे अब जेजा जेजा का भुक्ती के बारे में जेजा का भुक्ती एंसेंट नेम था ये बुंदेल खंड का नेम प्राइजर था ये कुमार पाल का सक्सेशर टू सोलंकी डाइनेस्टी रूलर जैसिंग सिद्राज फिर आएगा आपको अधर इंपोर्टेंट फैक्ट से रिलेटेड पिजाइडिंग डाइटी अफ भोज साला टेंपन कौन था भगवती सरस्वती था हद एजिम्ड टाइटल अफ बिक्रमादित इसमें होगा हैड एजिम्ड किसने एजिम किया था तो गंग देव इसका नाम है गोद वाहो नोन एज अकबर अफ कस्मीर इसका नाम है जैनुल अभिदीन जैनुल अभिदीन पिराएगा हिरन्य गर्भा योग यग्या वाज प्रफॉर्म्ड वाई दंती दुर्ग तो अथर अफ दया भाग इसका था एंसर जिमुत वाहाना तो अथर अफ चतुर वर्ग चिंता मनी वाज हमादरी हमादरी राश्टकुटर रूलर बॉन इन मिलिटरी केंटोनमेंट वाज अमोग वर्षा इंक्रिप्शन रिलेटेट तु धरमपाल वाज खलीमपूर खलीमपूर इंक्रिप्शन दौ अथर पित्रीराज राशो वाज पुंडर वर्धन भक्ती वाज लोकेटेट इन एंसेंट टाइम्स इन रिजन अफ नौर्थ बंगाल फिरम बात करेंगे एंसेंट इंडियन इस्ट्री से रिलेटेट कुछ मिस्लेनियस फैक्ट्स को देखेंगे सिंबल्स अप तिर्थंकरा रिशब्देव का था बुल महा अबीर स्वामी का था लायन अजीत नाथ का था एलिफेंट और संभाव नाथ का था होर्स पद्म प्रव का था लोटस सुपर स्वनाथ का था सुपर स्वनाथ का स्वास्तिक माली नाथ का था पिचर नमी नाथ का था ब्लू लोटस नेमी नाथ का था काउंच और पास नाथ का था पास नाथ का था सर्पेंट नेमी नाथ इस अनादर नेम फ़र अरिस्ट नेमी मेंसंड इन रिग वेदा कुछ और मिस्लेनियस फैक्ट्स देखेंगे सैविजम से इलेटेड लिंगायत और सैविजम ओरिजिनेटर कौन था अलब प्रभू था इसका ओरिजिनेटर इस डिसाइबल पसावा प्रोपोगेशन इसका साउथ इंडिया में हुआ 12th century में और कपालिक सेक्ट एक्स और नाथपन्थ सेक्ट दो तरीके के सेक्ट इसमें देखेंगा है कपालिक सेक्ट ऐसे थे देर मेन सेंटर स्री सेल एक्कॉर्डिंग तू माल्ती माधव भाव भूती के हिसाब से नाथपन सेंचूरी कंसेडरिंग सेवा अधिनात अधर नाथ रिकोगनाइज दिवाइन पॉर्शन वाइडली पॉब्लिष्ट वाइबाबा गोरखनात इन 10 तू 11th सेंचूरी पिर आएगा सक्त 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 इस्ता देवी सक्ती बोला गया है क्लोज अस्टेशेशेशन विट सेविज अधिया फेमस सेंटर फॉर कॉल सेक्ट मेजर टेंपल से सोसीएड़ेद विट सैविजम तो एक है राज राजस्वर टेंपल तंजोर तमिलाडु में राज राज वन ने इसको बनाया था सीव टेंपल भूर्मा मध्यपरदेश में नटराज टेंपल चिदंबरम में तमिल सर्वा और भूपति के नाम से जाना गया है महाभास से जिसकी रचाइता थे जिसके पतंजली इसमें में मेंसन किया गया वर्शीप आप सीवा बाइं मेकिंग एन आइडल इन सेकेंड संचूरी बीसी पिर यहां पे कुमार संभवम जो की काली दास ने लिखा था इन प्रे एक टाइपस अप गोल्ड कॉइंस सब्समुन्दुपत था समुन्दुपत के टाइप और गुल्ड के बात करें तो एक था गरूड स्टेंडर्ड टाइप था ही एक था लिएस्ट डाट इस बीना वधना टाइप का एक कोइन हुआ करता था जिस पर बीना वादक के रूप पर समुन्दुपत को दिखाए गया ताइगर स्लेयर यानि की ड्याग्र हनन यह भी इसका एक कोईन पर विक्चर है किंग एन क्विन टाइप एक तरफ किंग है दूसरे तरफ क्वीन है वह भी एक है असुमेग होर्स स्क्रिफाइज टाइप बैटा लेक्स डैट इस गुप्त बार विट पुशिमित्र अन हुनाज इन भीत्री कॉलम इंक्रिप्शन में दिखाया गया है असुका पिलर वाज ओरीजनली लोकेट इन कोसामभी इट वाज स्टैबलिस्ट इन अलाबाद भाई अकबर थे फर्स अफ गुप्त रूलर टीशु क्वाइन इस इन इंडिया हर्स के पिडियर्ट के कुछ इनफोर्मेशन देखते हैं डिटेल इनफोर्मेशन फॉर्फ और गवर्नेंस फांड फ्रम द बानवट का जो कंपोजिशन है हर्स चरित उससे पाय जाता है कलहन की राज तरंगनी इस अनदर सोर्स पार्शिल इनफोर्मेशन चा ट्रांसफर करके कनोज जो था यह यूज असेंबली अफ टीचर से आप लगाई गए थी अफ डिफेंट रिलीजिएस रिजिएस रिजिएस रिलीजिएस और सेक्स इंडिए गया थे इसमें प्रेसिडेंट अफ एसेंबली कौन था वेन सांग था तो यहां पर गाईस हमने इंसेंट इंडिया कवर किया हूब कि आपको पसंद आए होगा पसंद आए तो लाइक कर दिना सेर कर दिना दोस्तों के सांदें सब्सक्राइब कर लेना इस चैनल को मिलेंगे अगले वीडियो में बाई बाई